हरे कृष्णा। स्वागत है आप सबका। तो हम चर्चा कर रहे हैं नवधा भक्ति की। नौ प्रकार से भगवान की भक्ति हो सकती है। श्रवणम, कीर्तनम, विष्णु स्मरणम, पाद सेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्यम, साख्यम, आत्मनिवेदनम। तो पहले चार की चर्चा हम कर चुके हैं और पांचवी जो विधि है अर्चनम, उसकी भी चर्चा हमने पिछली बार उसकी शुरुआत करी थी। तो पिछली बार क्या क्या चर्चा हुई थी याद है आपको? किस किस को याद है? कितने लोग आए थे पिछली बार क्लास में? तो आप लोग बताइए क्या क्या डिस्कस किया था हमने अर्चनम विधि में। हाँ, भगवान के पांच प्रकार के फॉर्म हैं। कौन कौन से हैं? सबसे पहले परा। परा कौन सा फॉर्म है? जो परे है, जो इस भूलोक से परे है, जो भगवान के गोलोक धाम में है, भगवान का जो साक्षात रूप है। दूसरा व्यूहा, तो वो परा भगवान अपना एक्सपेंशन करते हैं व्यूहा फॉर्म में। तो चतुर्व्यूह फॉर्म हमने सुना है, वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध। उसके बाद अंतर्यामी, पर, परमात्मा स्वरूप में भी भगवान है। फोर्थ विभवा। विभवा रूप कौन सा है? जब भगवान अवतार लेते हैं, उस परा लोक को छोड़कर, गोलोक को छोड़कर इस भौतिक संसार में आते हैं, तो वो भगवान के विभवा रूप हैं। कौन कौन से विभवा रूप हैं? विभवा नरसिंह भगवान, श्री रामचंद्र, वामन, वराहदेव, कश्यप अवतार, जितने भी हैं ये सब भगवान के विभवा रूप हैं, जो भी भगवान के अवतार हैं। और पांचवा रूप है भगवान का अर्चा विग्रह का रूप। हमने ये भी चर्चा करी थी कि इन पांचों रूप में से हमारे लिए प्रैक्टिकल कौन सा है? अर्चा विग्रह। क्योंकि परा भगवान की सेवा करने के लिए आपको जाना पड़ेगा गोलोक। जो दूसरे हैं व्यूहा, उनके लिए, उनकी पूजा करने के लिए, सेवा करने के कहाँ जाना पड़ेगा? वैकुंठ में जाना पड़ेगा। अंतर्यामी परमात्मा के लिए ढूंढने के लिए आपको हिमालय में जाना पड़ेगा। फोर्थ विभवा है ना, जो भगवान के अलग अलग अवतार है उनको प्राप्त करने के लिए ना पिछले युगों में जाना पड़ेगा, टाइम मशीन के हेल्प लेकर, वो भी पॉसिबल नहीं है। तो पॉसिबल क्या है? ये जो भगवान का अर्चा विग्रह रूप है। तो ये भगवान का कृपा अवतार भी है, कृपा अवतार कि कृपा रूप, रूप कृपा के भाव में भगवान ने ये अवतार ले लिया है, जिसकी हम सब सेवा कर सकते हैं। साथ में हमने और भी बड़ी सारी चर्चाएं करी थी। कई लोग बोलते हैं कि ये जो अनलिमिटेड है भगवान, आपने उनको लिमिटेड फॉर्म दे दिया है, मूर्ति का रूप दे दिया है। हाँ, भगवान मूर्ति तो है, मगर किसके लिए मूर्ति है? जो उनको मूर्ति मानता है उनके लिए मूर्ति है, मगर जो भगवान मानता है उनके लिए वो जो अर्चा विग्रह का रूप है वो भगवान के रूप में भी प्रस्तुत होते हैं। प्रतिमा नहीं तुम्हें साक्षात ब्रजेंद्र नंदन, कि केवल ये प्रतिमा नहीं है, कोई मूर्ति नहीं है, ये तो साक्षात भगवान श्री कृष्ण है।
तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? अपनी चेतना को विकसित करना पड़ेगा। तो तीन प्रकार की चेतनाएं भी हमने चर्चा करी थी। कौन कौन सी है? सबसे पहली जड़मयी, है ना, जिसकी जो चेतना है, कॉन्शियसनेस है, बड़ी जड़ है, मैटर है, वो चट्टान के समान है। उससे ऊपर है मनोमयी और सबसे ऊपर चिन्मय। तो हमें कौन सी चेतना में जाना है? चिन्मय चेतना। चिन्मय चेतना में मतलब कि हम फिर हर जगह भगवान को देख पाएंगे। जड़ जो जब चेतना रहती है तो सामने भगवान है, उसमें भी वो क्या देखेगा? पत्थर देखेगा। मगर जब चिन्मय चेतना हो जाएगी किसी की, तो वो पत्थर में भी क्या देख पाएगा? भगवान को देख पाएगा। तो इस प्रकार हमने चर्चा करी थी पिछली बार। अब आगे बढ़ते हैं कि अर्चा विग्रह का लाभ क्या है हमारे जीवन में। भगवान की अर्चा विग्रह की अगर आप सेवा करते हैं तो क्या-क्या लाभ होंगे? तो पांच लाभ मिलते हैं, फाइव पीस उसको बताया गया है। सबसे पहला है प्योरिफिकेशन, शुद्धता होती है, शुद्धता आती है जीवन में। दूसरा है पॉइंट, सेंट्रल पॉइंट, कि भगवान को हम अपने जीवन का जो सेंटर पॉइंट बना पाते हैं वे अर्चा विग्रह घर में लाने के बाद। तीसरा लाभ मिलता है भगवान का प्रेम विकसित होता है हृदय में। फोर्थ, हम प्रचार कर पाते हैं, हमारे प्रचार में सहयोग मिलता है, प्रीचिंग में हमें लाभ मिलता है। और फिफ्थ, प्रसाद मिलता है, भगवान का अर्चा विग्रह का प्रसाद भी मिलता है। तो ये फाइव पीस हैं जिस जो हमें लाभ मिलते हैं अर्चा विग्रह के सेवा के। कौन कौन से हैं दोबारा से बताइए सब। Five, first purification, second point, central point, third Prem, fourth preaching और फिफ्थ प्रसाद। तब थोड़ा इस पे, इन्हीं पे हम चर्चा करते हैं। तो पहला पी है प्योरिफिकेशन। तो डीटी वर्शिप करने से हमारा मन स्थिर होता है। ये जो मन बड़ा चंचल है, भगवान गीता में बताते हैं ना, अर्जुन बताते हैं, चंचलम ही मना कृष्णा, बड़ा ही चंचल है भगवान ये मेरा मन, आप मुझे मन को वश में कंट्रोल करने, मन को वश में करने का प्रयास बोल रहे हैं, मैं वायु को कंट्रोल कर सकता हूं मगर मन को नहीं कर सकता। वायु और सुदुष्करम, इस मन को वश में करना वायु को कंट्रोल करने से भी ज्यादा मुश्किल है। मगर जैसे ही अर्चा विग्रह की कोई सेवा करता है तो उसका मन केंद्रित हो जाता है।
जैसे हम लोग घरों में क्या है, एक चीज सबके घरों में कॉमन है, कहानी घर घर की, वो क्या है, लड़ाइयाँ सबके घरों में होती है, पति पत्नी के बीच ना, माता पिता के बच्चों के साथ, बच्चों के पड़ोसियों के साथ, तो चलते रहते हैं। Quarrel and hypocrisy, this is age of quarrel and hypocrisy. मगर अहंकारी से अहंकारी व्यक्ति भी जब मंदिर में आएगा तो वो भगवान के सामने चिल्ला नहीं पाएगा, क्रोध नहीं प्रकट कर पाएगा, यहाँ अपने आप को थोड़ा मेंटेन करेगा, वो कंट्रोल करने का प्रयास करेगा। तो ऐसे ही जब भगवान के अर्चा विग्रह सामने होते हैं, भगवान की ये प्रतिमूर्ति सामने होती है, तो हम अपनी जो वासनाएं हैं, जो अपनी इच्छाएं हैं, जो अपना काम क्रोध है, उसको कंट्रोल कर पाते हैं, तो अपने मन को स्थिर कर पाते हैं। वो हैबिट्स जो हमने जन्मों जन्मों से पाली हैं, उनको छोड़ पाना बड़ा मुश्किल है, मगर वही हैबिट्स बड़ी आसानी से बदल जाती हैं। क्यों? क्योंकि अब नई हैबिट्स बन जाती हैं हमारी। किसके माध्यम से? अर्चा विग्रह के सेवा के माध्यम से। तो इस प्रकार हमारा प्योरिफिकेशन होता है जब हम भगवान के अर्चा विग्रह की सेवा करते हैं। Second point is central point, point कि वो केंद्र बिंदु बन जाते हैं विग्रह। आप अपने घर में विग्रहों को ले आए तब वो आपके जीवन के सेंट्रल पॉइंट हैं। जैसे कोई नवजात शिशु आता है घर में तो माता क्या करती है, हमेशा उसके बारे में चिंतन करती रहती है। अब उसको खिलाने का टाइम हो गया, अब उसको सुसु पोटी का टाइम हो गया ना, अब उसको थोड़ा बाहर घुमाने लेके जाना है, आओ ये ना ये ऊपर रख दो, इसको हाथ में लग जाएगा, बड़ा ही तेज है ये, इसको ऊपर रख दो चाकू को। तो हमेशा क्या करेगी, उसके बारे में चिंतन करते रहेगी। बाजार जाएगी तो अलग अलग दुकानों में क्या ढूंढेगी, मेरे बच्चे के लिए क्या ले सकती हूँ मैं। शॉपिंग करने जाएगी, कुछ भी सामान लेने जाएगी तो हमेशा बच्चा उसके मन मस्तिष्क में रहेगा। पिताजी भी जाएंगे, इवन बिजनेस मीटिंग्स में जाएंगे बाहर, तो बच्चे के लिए कुछ ना कुछ खिलौना लेके आएंगे वहां पे। क्यों? क्योंकि वो अब प्रवेश कर चुका है हृदय में, वो जो बच्चा है उसकी यादें अंदर बैठ चुकी हैं। तो क्या बन चुका है, वो सेंट्रल पॉइंट बन चुका है। ऐसे ही जब अर्चा विग्रह अपने घर में लाते हैं तो हमारे जीवन का सेंट्रल पॉइंट बन जाते हैं। अब उन्हीं के बारे में चिंतन है। तब क्या करेंगे, बाजार जाएंगे तो क्या सोचेंगे कि ठाकुर जी को कौन सी ड्रेस पहनानी है। पहले अपने बारे में सोचते थे कि मेरे को कौन सा कपड़ा पहनना है, या बच्चों के बारे में सोचते थे। अब ये जो नया बच्चा आया है इसको कौन सी ड्रेस पहनाएंगे, अच्छा वो जो उनके नीचे वो जो कौन सी लेस लगानी है, कौन से बटन लगाना है, अच्छा उनका उस, वो जो मुकुट है कैसा बनाना है, थोड़ा उसके अंदर और हम चित्रकारी कर सकते हैं, उनको मालाएं कौन सी पहनानी है, ये बड़ी अच्छी लग रही है, ये कुंडल बड़े अच्छे लगेंगे उनको, ये बाजूबंद बहुत सुंदर लगेगा उनके ऊपर, ना, ये मोर पंख ये बड़ा स्टाइलिश लग रहा है, ये लगाएंगे ठाकुर जी को। तो क्या होगा, उनके बारे में हम चिंतन करेंगे, वो हमारे जीवन के उद्देश्य बन जाएंगे, सेंट्रल पॉइंट बन जाएंगे।
इंग्लिश में एक वर्ड आता है साइनोजोर, सुना आपने? Cynosure. Cynosure means central, centre of attraction, कि वो जो भी आपके विचार हैं अब वो ठाकुर जी को प्रसन्न करने के लिए होंगे। पहले लड़ाई होती थी क्या बनेगा ना, घर में क्या बनेगा, अब क्या लड़ाई होगी कि ठाकुर जी को क्या पसंद है वो बनाएंगे। वो मंदिर में वो खाया था ना, हम वैसा ट्राई करते हैं वो बनाने का, वो ठाकुर जी को बहुत पसंद है। तो इस प्रकार हम अपने आप को परिवर्तित करेंगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे भगवान की सेवा के लिए। और जैसे माँ जाती है स्कूल में और दूर से ही पहचान जाती है कि मेरा बच्चा कौन सा है, जबकि सारे वो छोटे छोटे बच्चे एक जैसे दिखते हैं ना, वही बैग होगा उनका, निकरे पाई होंगी, ऊपर शर्ट पहनी होगी ना, दूर से हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएंगे। जैसे गाय होती है ना, गाय या गाय के बछड़े दूर से सब एक जैसे दिखते हैं, वही सींग वाले, वही कलर वाले ना, मगर जो उनकी सेवा करता है एकदम से पहचान पाएगा, है ना, ये गौरी है, ये सुनंदा है ना, नाम पहचान, नाम से पहचान पाएगा। ऐसी माँ प-, पहचान पाती है अपने बच्चे को, क्यों? क्योंकि खून का रिश्ता है। ऐसे ही जब ठाकुर जी की हम सेवा करेंगे तो क्या बन जाएंगे हम, उनके अपने बन जाएंगे, तो उनके साथ भी हमारा एक रिश्ता बन जाएगा। तो कैसे डेवलप होगा? उनके सेवा के माध्यम से। तो जब सेवा करी जाती है तो सेवा से संबंध स्थापित होता है, सेवा से प्रेम जागृत होता है। कितने लोग चाहते हैं हम ठाकुर जी का प्रेम प्राप्त करें, है ना? तो प्रेम प्राप्त करने का बड़ा अच्छा तरीका है, आप जाइए मार्केट में, केमिस्ट की शॉप पे जाइए और वहां पे केमिस्ट को बोलिए हमें मेडिसिन दे दो ना, प्रेम 500, है ना, वो खाइए रात को और सुबह ठाकुर जी का प्रेम जागृत हो जाएगा आपके, है ना, उत्तेजित हो जाएंगे आप ना, बड़े उत्साहित हो जाएंगे, रोमांचित हो जाएंगे कि ठाकुर जी का प्रेम आ गया, अब हम, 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 हमें रहना नहीं जी संसार में, ये सब दुखालय है, हमें ठाकुर जी के पास पहुंचना है। ऐसा संभव नहीं है। प्रेम डेवलप करने का एक ही तरीका है और क्या है? सेवा। माता का जब शिशु उत्पन्न होता है, जन्म देती है, तो स्वतः ही उसके स्तनों से दूध आने लग जाता है ना, ममता के कारण। अभी उसने उसको देखा भी नहीं है, फिर भी इतना प्रेम करती है उससे। क्यों? देखा भी नहीं है फिर भी प्रेम है। क्यों? क्योंकि सेवा करी है, 9 महीने घर में रखा है और दिन रात उसके बारे में चिंतन किया है कि इसको क्या खिलाना है। अब इसको क्या खिलाना है वो मेरे, मेरे ऊपर निर्भर करेगा, मैं जो खाऊंगी वही इसको लगेगा, तो मुझे ज़्यादा खट्टा नहीं खाना, मुझे ज़्यादा तीखा नहीं खाना। तो उसके बारे में चिंतन कर रही है, उसकी सेवा कर रही है, और सेवा करते करते क्या हो गया? प्रेम डेवलप हो गया। ऐसे ही ठाकुर जी का प्रेम हमें चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? उनकी सेवा करनी पड़ेगी। सेवा से प्रेम होगा, और कोई तरीका नहीं है ना कि आप गोपी की ड्रेस पहन लें और बोल दें कि हम ठाकुर जी की सहचरी हैं जी, हम ठाकुर जी की सेविकाएं हैं। ऐसे प्रेम डेवलप होने वाला नहीं है, कोई शॉर्टकट नहीं है।
प्रेम डेवलप करने का। उसके लिए आपको सेवा अंगीकार करनी पड़ेगी, अपने आप को जलाना पड़ेगा, भुनना पड़ेगा उस सेवा की अग्नि में। अभी दिसंबर का मैराथन चल रहा है ना, इस महीने में सब लोग बुक डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। पता है आप लोगों को? कितने लोगों को पता है? ओह, सबको पता है, क्योंकि हम लोगों में भी उसके लाभ मिला है। हमें भी किसी ने किसी ने किताब दी होगी सड़क पे। तो सोचिए क्या मिल रहा है इन लोगों को जो सड़क पे रेड लाइट पे बुक डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, क्या मिल रहा है? हाँ, एक चीज जरूर मिल रही है उनको, पॉल्यूशन मिल रहा है ना, उनके फेफड़ों में वो सारा पॉल्यूशन जा रहा है। उसके बावजूद वो खड़े रहते हैं रेड लाइट पे और किताबें देते रहते हैं। देखा आप लोगों ने द्वारका में? कितने लोगों ने देखा है अभी रेड लाइट पे भक्तों को बुक डिस्ट्रीब्यूट करते हुए? क्या मिलता है उनको? कुछ लोग बोलते हैं कमीशन मिलता है जी उनको, है ना। एक सौ अस्सी रुपये की किताब देते हैं, दस बीस रुपये इनका भी होगा तो पूरे दिन भर में हो जाती है वो कमाई है, है ना। हाँ, कमीशन वो पेपर के नोट का नहीं मिलता उनको, मगर ठाकुर जी के प्रेम का कमीशन जरूर मिलता है। ठाकुर जी जो ब्रज में गोलोक वृंदावन में हम सबका इंतजार कर रहे हैं कि कब आएंगे ये सब, अ, भूलोक के वासी मेरे पास। ये, इनकी तो इच्छा नहीं है मेरे पास आने की, मगर हाँ उनका एक जो भक्त है वो रेड पे खड़ा है, इन सब कर्मी लोगों को गीता दे रहा है कि गीता पढ़ो, अब तुम अपनी असली आइडेंटिटी जान पाओगे कि तुम, तुम कौन हो, तुम कृष्ण के सेवक हो, तुम कृष्ण के दास हो। फिर वो गीता पढ़ते पढ़ते उसके हृदय में कृष्ण प्रेम जागृत होगा और फिर वापस वो सोचेगा कि मुझे जाना है ठाकुर जी के पास, तो ठाकुर जी बहुत प्रसन्न होंगे। ऐसे भक्त से बड़े प्रसन्न हो जाते हैं जो उनके बिछड़े हुए लोगों को उनसे मिलाता है। कुंभ मेले में बच्चा खो जाता है तो जो व्यक्ति अपने उन बच्चों को वापस माँ बाप से मिलाता है तो उस व्यक्ति को क्या मानते हैं माँ बाप? अरे ये तो देवता है ना, खो गया था हमारा बच्चा, पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, हम सोचा गंगा में बह गया ये, मगर ले आए आप, ले आए, कहाँ है आपके चरण कमल, हमारे सिर पे रखिए आप, देवता हैं आप हमारे लिए। तो ऐसी सोचिए ठाकुर जी उन भक्तों को कहाँ पे स्थान देते होंगे ना, जो भक्त उनके बिछड़े हुए जीवात्माओं को उनको, उनसे वापस मिलवाते हैं। ठाकुर जी कहाँ स्थान देते हैं? अपने हृदय में स्थान देते हैं। हाँ। साधवो हृदयम मह्यम साधु नाम हृदयम तो हम। भगवान बोलते हैं कि सा-, ये जो साधु लोग हैं, ये जो भक्त हैं, जो गीता का डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, वो मेरे हृदय में रहते हैं। तो बहुत बड़ी सेवा है। तो ऐसी सेवा जब हम करेंगे ठाकुर जी की, अपने, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे, पसीना बहाएंगे, रजाई से बाहर निकलेंगे और जाके देखेंगे दुनिया में क्या क्या चल रहा है। फिर वहां जाके आप जब किताब देंगे उनको, फिर वो आपको गाली देगा वापसी में ना, फिर उस गाली को भी स्वीकार करेंगे भगवान की कृपा के रूप में, तब जाके ठाकुर जी की कृपा मिलेगी। ऐसे नहीं कि हम सोचे घर बैठे बैठे जी हरि नाम ले रहे हैं जी, बड़ा आनंद मिल रहा है हमें, रजाई में बैठे बैठे ठाकुर जी का हरे कृष्णा हरे कृष्णा होता है ना, ठाकुर जी का प्रेम आ गया जी हमारे पास, सेवा करते हैं हम ठाकुर जी की। ऐसे प्रेम नहीं आने वाला, कोई शॉर्टकट नहीं है स्पिरिचुअल लाइफ में।
उसके लिए प्रयास करना पड़ेगा, सेवा के लिए प्रयासरत रहना पड़ेगा। सेवन मुखे ही जीवाधो स्वयमेव सूरती अदा, है ना। सेवा के लिए हमें उन्मुख होना पड़ेगा, तब जाके कृष्ण के प्रति रति हृदय में जागृत होगी। तो ये है पॉइंट, सेंट्रल पॉइंट, कि जब हम अर्चा विग्रह की सेवा करेंगे तो हमारा भगवान के प्रति प्रेम विकसित होगा। तो थर्ड पॉइंट इज प्रेम, है ना। तो सेवा से क्या मिलेगा आपको? प्रेम मिलेगा। भगवान श्री कृष्ण, ये जो नाम है कृष्णा, ये मतलब होता है आकर्षक, सर्व आकर्षक। कृष्णा मीन्स सर्व आकर्षक। कई बार लोग बोलते हैं कि अरे आप ये, आपका ये भगवान का नाम ही कृष्णा क्यों है, है ना? हमारे भगवान का नाम तो अल्लाह है, हमारे भगवान का नाम तो जेहोवा है, तो क्या भगवान अलग अलग हैं? नहीं, भगवान तो एक है, नाम अनेक है। जैसे सूरज है ना, सूर्य तो एक ही है ना, आपको भारत में दिखता है और फिर अमेरिका वालों को भी दिखता है। उस समय यहाँ पे यहाँ ओझल हो जाता है तो अमेरिका वालों को प्रकट हो जाता है। तो सूर्य तो एक ही है, मगर वहां पे किसी और नाम से पुकारते होंगे, वहां पे सन के नाम से पुकारते होंगे, कहीं और चले जाइए तो अलग नामों से पुकारते होंगे ना। तो वही दिनकर है ना, वही सूर्य है, मगर जो सूर्य है वो तो एक ही है। तो ऐसे भगवान के नाम अलग अलग हैं, भगवान एक ही है। तो वो भगवान जो सर्व आकर्षक है, उन भगवान का नाम क्या है? कृष्ण। That means कि भगवान सर्व आकर्षक भी है। भगवान का नाम राम भी है, मतलब भगवान सबको आनंद देने वाले हैं। भगवान का नाम अल्लाह भी है, मतलब भगवान सबसे शक्तिशाली है। भगवान का नाम जेहोवा भी है, मतलब भगवान सबसे ज्यादा कृपालु हैं, सबसे ज्यादा दयालु हैं। तो ये भगवान के अलग अलग नामों के मतलब हैं। ऐसे ही भगवान का एक नाम है सर्व आकर्षक, क्योंकि सबको आकर्षित करते हैं। इस सभा में देखिए छोटे छोटे बच्चे भी होंगे, पांच साल के, चार साल के, और बूढ़े भी होंगे, तो उनको आकर्षित कर रहे हैं। चाहे मुंह में दांत हो ना हो, पेट में आंत ना हो, हो ना हो, सिर पे बाल हो ना हो, मगर भगवान सबको आकर्षित करते हैं। इसलिए उनका नाम क्या है? कृष्णा। तो कृष्ण आकर्षित करते हैं, मगर उनकी एक शक्ति है जिसका नाम है माया, वो भी आकर्षित करती है। तो भगवान श्री कृष्ण आकर्षित करते हैं और हमें अपना आलिंगन प्रदान करते हैं, और माया भी अपना हमें आकर्षित करती है और थप्पड़ मारती है पास बुला के। कृष्ण भूलिया जीव भोग वांछा करे, निकटस्थ माया धरे झपटिया धरे। जैसे ही हम कृष्ण को भूलते हैं तो क्या होता है, माया आती है पीछे पीछे से और आके झपट्टे मार के हमें ले जाती है, कृष्ण से दूर ले जाती है। तो आकर्षित तो होंगे हम, या तो कृष्ण से आकर्षित हो जाइए, नहीं तो उनकी शक्ति से आकर्षित हो जाइए। कृष्ण से आकर्षित होंगे तो आनंद मिलेगा, उनकी शक्ति से आकर्षित होंगे, माया देवी से आकर्षित होंगे तो दंड मिलेगा। तो हमें देखना है कि किससे आकर्षित होना है। जैसे एक <clears throat> छोटा बच्चा है, अब बड़ा भाई उसको पीटना चाहता है, मगर छोटा बच्चा क्या जाता है, जाके पिताजी की गोद में जाके बैठ जाता है। अब बड़ा बच्चा चालू है, बोले जल्दी आ जल्दी, नहीं आऊँगा नहीं आऊँगा, बोले घुमाने लेके जाऊँगा, नहीं आऊँगा, फिर चॉकलेट देता है, है ना, बड़ा चालाक है ये। और छोटे वाला उससे चालाक है, बोले नहीं आऊँगा मैं। तो तीन चार चॉकलेट दिखाता वो, फिर वो क्या करता है, पिताजी का दामन छोड़ के आ जाता है, और फिर क्या करता है, फिर खूब पिटाई होती है उसकी। तो ऐसे ही माया भी हमें चॉकलेट दिखाती रहती है, है ना। हम कृष्ण की गोद में बैठे हैं बेशक, भक्तों के संग में बैठे, उसके बाद भी माया हमेशा तैयार बैठी है हमें, हमें दूर ले जाने के लिए, तो कुछ ना कुछ चॉकलेट देती रहती है हमें अलग अलग रूपों में। तो अगर हम माया से आकर्षित हो जाएंगे तो कृष्ण का दामन छोड़ देंगे, और क्या मिलेगा फिर? दुखालयम अशाश्वतम, दुख ही दुख है। तो ये भगवान के भक्त हमें प्रेरित करते हैं कि चलिए आप कृष्ण की शरण में चलिए, कृष्ण की सेवा करिए, कृष्ण के विग्रहों की सेवा करिए, ताकि प्रेम विकसित होगा, उस प्रेम से आपका कृष्ण के प्रति आकर्षण होगा। तो सेवा से क्या होगा? आकर्षण डेवलप होगा। तो ये प्रेम विकसित होता है अर्चा विग्रह की सेवा के माध्यम से। और <clears throat> फिर आगे फोर्थ जो लाभ मिलता है हमें भगवान के अर्चा विग्रह की सेवा के, वो है प्रीचिंग, प्रचार। हमें याद है हम आईआईटी के अंदर प्रीचिंग किया करते थे, और वहाँ पर एक प्रोफेसर का घर था, उसके उनके घर में हम प्रचार करते थे। तो कुछ डिवोटीज आते थे आईआईटी के पीएचडी स्टूडेंट्स, उनको हम थोड़ा भगवद गीता के बारे में बताते थे। फिर कुछ समय बाद वहाँ पे ठाकुर जी आ गए, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा। हाँ। तो क्या हुआ, अब हमारे प्रीचिंग मिशन में तीन लोग और ऐड हो गए, और तीन लोग कौन? जो एकदम सुप्रीम है प्रचार करने में। उसके बाद तो प्रचार खूब फैला, इतना फैला। और जगन्नाथ जी कौन से भगवान है? वो तो खाऊ भगवान है, है ना। तो इतना भोग बनने लग गया उनके लिए, इतना भोग बनने लग गया। पहले हमें सोचना पड़ता था कि क्या बनाएं, मगर जब से जगन्नाथ जी आए वहाँ पे हर बार फीस्ट होती थी, चाहे वहाँ पे लोग पांच बैठे हों, दस बैठे हों, मगर जगन्नाथ जी के लिए आइटम दस से कम नहीं बने वहाँ पे। कोई यहाँ से बना के आ रहा है, कोई वहाँ से, अपने आप ही लेके आते थे लोग। आईआईटी के जो अलग अलग वहाँ पे स्टाफ के लोग हैं वो बना के लाने लगे, श्री सीता वो बना के लेके जाती घर से। और हम वहाँ के जो प्रोफेसर उनको बार बार बोलते थे, क्योंकि अपना घर दे रहे थे हमें, तो हम सोचते थे कि उनको ज़्यादा परेशानी ना हो, हम सारा अरेंजमेंट कर लेंगे, बस हमें जगह दे दो प्रचार करने के लिए। वो बोलते थे नहीं मैं भी बनाऊंगा। वो प्रभु जी हैं, वो वहाँ पे प्रसाद बनाते थे, भोग बनाते थे जगन्नाथ जी के लिए। तो इस प्रकार ना ये जहाँ पे विग्रह आ गए तो प्रचार भी उन्होंने शुरू कर दिया वहाँ पर। तो इस प्रकार प्रचार भी बहुत बढ़ जाता है जहाँ पे विग्रह हो। देखिए रुक्मिणी द्वारकाधीश का ये जो फैमिली है इतना बढ़ता जा रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वो विराजमान है, वो अपना प्रचार खुद ही करा रहे हैं।
कई बार हमें लगता है कि हम प्रचार कर रहे हैं, जी, दे-, देखो जी हमारे आश्रम में कितने सारे लोग हैं, कितना प्रचार हो रहा है। अरे ढक्कन, तेरा कुछ नहीं है ना, you have no credit, it's only credit of Srila Prabhupada and Rukmini Dwarkadhish ना, जिनके, अ, जो खुद अपना प्रचार करा रहे हैं। आप व्यासासन पे बैठते हैं, व्यासासन पे बैठने में जो बोलने की शक्ति है वो कौन देते हैं ना, रुक्मिणी द्वारकाधीश देते हैं। भगवान बोलते हैं ना ज्ञानम अपोहनम चा, ना भूलने की शक्ति भी वो देते हैं। कई बार बहुत अहंकार आ जाता है ना तो व्यासासन में बैठते सब कुछ भूल जाते हैं, वहाँ वहाँ तुतलाने लग जाते हैं, क्या, क्या, क्या बोल रहे थे, क्या बोल रहे थे, भूल गए आप ना, क्योंकि ठाकुर जी, अ, के हाथ में है, उनके हाथ में कंट्रोल है सब। तो इस प्रकार जब हम माने हैं कि ये जो प्रचार है ये केवल, अ, हमारे जो आचार्य हैं उनके माध्यम से हो रहा है और ठाकुर जी खुद प्रचार कर रहे हैं। भगवान बड़े दयालु हैं, सारा कार्य कर देते हैं और क्या करते हैं, अपने जो क्रेडिट है वो अपने भक्तों को दे देते हैं। It is all Krishna's arrangement. Thakur ji के मंदिर के लिए 150 करोड़ रुपए चाहिए, है ना। आपका जो रुक्मिणी द्वारकाधीश का महल बन रहा है उसके लिए पैसा कौन आएगा, है ना। कई बार हमें लगता है कि हम पैसा लेके आएंगे, हम फंड रेजिंग करेंगे। अरे नहीं, आप कुछ नहीं कर सकते। 150 करोड़ बहुत बड़ी रकम है, अरेंजमेंट कौन करेगा? ठाकुर जी खुद ही करेंगे, वो कर भी रहे हैं। ये लैंड मिल गई आपको ना, बहुत महंगी लैंड थी, 25 करोड़ की लैंड थी, वैसे तो बहुत महंगी है, फिर भी हमें सब्सिडाइज रेट में मिल गई, बट वो 25 करोड़ भी अरेंजमेंट किसने किया? ठाकुर जी ने किया। किसी को कुछ नहीं पता लगता कि पैसा कहाँ से आ रहा है, बस चली जा रहा है, चली जा रहा है। तो ठाकुर जी अपना अरेंजमेंट कर, खुद से कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि इन लोगों के हाथ में दे दिया मंदिर बनाना तो भैया मैं तो बूढ़ा हो जाऊंगा ना, मेरे हाथ में जब तक ये जो बंसी है ना, अभी लठियाँ बनानी पड़ेगी इसकी, है ना, तब जा, तब जाके भी ये मेरा मंदिर खड़ा नहीं कर सकते। तो ठाकुर जी की कृपा है कि अपने आप ही कुछ ना कुछ अरेंजमेंट करते रहते हैं। तो ये प्रचार होता है, है ना, जहाँ जहाँ भी विग्रह है वहाँ पे प्रचार होता है। इवन आप अब घरों में भी अपने विग्रह रखेंगे तो प्रचार शुरू हो जाएगा। हमारे एक माता जी हैं, अभी कुछ ही समय पहले उन्होंने विग्रह स्थापित किए, घर में अपने भक्तों को आमंत्रित किया। तो कुछ दिन बाद मुझे आके बोलती हैं कि अरे प्रभु जी, है ना, उस दिन तो हमने प्रोग्राम किया, उसके बाद चले गए सब लोग, बट कुछ दिनों बाद कुछ लेडीज अपने आप ही आ रही हैं बाद में घर में, बोले हमें वो ठाकुर जी का दर्शन कराओ, बार बार दर्शन कराओ, बार बार आ रही हैं, बोले हम कीर्तन करेंगे उनके लिए। ना, जबकि गांव सा एरिया है, कुछ ज़्यादा लोग जानते नहीं है, चैतन्य महाप्रभु को जानते हैं वो लोग, बोले हमें गौर निताई के दर्शन कराओ। तो ऐसा, अ, प्रचार अपने आप में बढ़ने लग जाता है जब ठाकुर जी विराजमान होते हैं। तो that is fourth point. और पांचवा पॉइंट है महाप्रसादे गोविंदे, प्रसाद, है ना, जहाँ पे ठाकुर जी हैं वहाँ पे प्रसाद होता है, प्रसाद की कोई कमी नहीं है। प्रभुपाद जी ने ये नियम एस्टेब्लिश किया है कि इस्कॉन मंदिर के 10 किलोमीटर के दायरे में कोई भी भूखा नहीं रहना चाहिए।
दस किलोमीटर, बहुत बड़ा रेडियस होता है। कई बार आप अपने घरों में खाना बनाते हैं और ख़त्म हो जाता है ना, चौथे आदमी को नहीं मिल पाता, प्रसाद खत्म हो गया। मगर प्रभुपाद जी की कृपा इतनी है कि इस्कॉन मंदिर में कोई भी भूखा नहीं रहेगा उसके इतने बड़े रेडियस में। क्यों? क्योंकि ठाकुर जी विराजमान है। ही, he will take charge कि अब मेरे सारे लोग मेरे ऊपर आश्रित हैं और इनको प्रसाद मैं प्रदान करूंगा। इसलिए आपने देखा होगा कभी भूखे नहीं गए होंगे मंदिर से ना, कुछ ना कुछ मिल जाता है इधर उधर से। और जो सब्र करते हैं तो सब्र का फल तो कुछ ज़्यादा ही मीठा होता है, है ना। पाँच पाँच छः छः गुलाब जामुन पाके जाते हैं वो लोग। तो ठाकुर जी की कृपा है, प्रसाद मिलता है हमें। एक हमारे डिवोटी थे, वो कोरियन कंपनी में काम करते थे। अब ये सारी जो बेल्ट है, चाइनीज, कोरियन, जापानीज, ये सब लोग टाइम के बड़े पक्के हैं। आठ बजे मतलब आठ बजे, उसका एक सेकंड ऊपर नहीं होना चाहिए। अब हमारे इस्कॉन टेम्पल में तो जब क्लास शुरू होती है तो टाइम का पता नहीं होता, शुरू कब होनी है और ख़त्म कब होनी है, सब ठाकुर जी की इच्छा से चलता है। अब उनको आठ बजे पहुंचना होता है, मान लीजिए मंदिर में गए, वहाँ, अ, कुछ प्रोग्राम अटेंड करना है और सु-, फिर ऑफिस में पहुंचना है आठ बजे, तो थोड़ा आगे पीछे हो जाता था इनका, और फिर वहाँ पे एब्सेंट मार्क हो जाती थी। अब इनको लगा कि इन कोरियन लोगों से दोस्ती करनी पड़ेगी मुझे, अगर दोस्ती करें कैसे? जनरली क्या होता है एमएनसी कल्चर में आपको हाथ मिलाना पड़ता है। अब कोरियन लोगों से हाथ मिलाएंगे तो ऐसे लगेगा कि हाथ कटवाना पड़ेगा आपको, क्योंकि उससे पहले पता नहीं क्या खाया होगा इन लोगों ने, है ना। बाहर इंडियन लोग कुछ खाएंगे, चलो ज़्यादा ज़्यादा कुछ नॉन वेज खा लेंगे, मगर कोरियन लोग जब नॉन वेज खाते हैं तो उनका नॉन वेज भी बड़ा अजीब सा होता है ना। पता नहीं कौन से अब वो उन्होंने वो चिप्स तले होंगे, चिप्स नहीं चिप्स, हाँ, कौन से वो सांप को गोला बना के रगड़ा लगाया हुआ उसका, है ना, कौन से कॉकरोच खाए होंगे, अब वो खा के आए होंगे, हाथ भी नहीं धोते ये लोग, और उसके बाद हाथ कैसे मिलाए, और हाथ नहीं मिलाएंगे तो दोस्ती कैसे होगी। तो बड़े सख्ते में थे। तो इन्होंने क्या किया कि जब दोपहर का समय होता था तो अपने टेबल के ऊपर एक, एक, अ, ट्रांसपेरेंट बक्सा रख दिया और उसके अंदर कुछ कुकीज़ ला के रख दी इस्कॉन टेम्पल से, और दोपहर के टाइम में गायब हो जाते थे वहाँ से। तो कुरियन लोग आते थे, देखते थे वहाँ पे बड़े टेस्टी लग रहे हैं, बड़े आकर्षक लग रहे हैं, तो एक दो बार देखा और चले गए। क्यों? क्योंकि मर्यादा का पालन करना है, डिसिप्लिन में रहते थे वो लोग। और देखा कि हर रोज वो व्यक्ति है नहीं, और यहाँ डब्बा उसका वो जो ढक्कन ना खोल के चले जाते थे वो प्रभु जी। तो दो तीन लोग आए वो कोरियन लोग, और हाथ डाल के खाने लगे। खाया तो इतना टेस्टी, इतना प्रसाद है वो भगवान ने पाया है पहले, अब उनका प्रसाद है तो बहुत टेस्टी है। तो ऐसे खाते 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 वो इतना उनका हृदय परिवर्तित हो गया कि अब इनके लिए छुट्टी लेना बड़ा आसान हो गया। बोले you don't worry. वो क्या करते थे, अब उनके पास उनके टेबल पे ना कैलेंडर रख दिया इन्होंने, इस्कॉन का कैलेंडर कि कब कौन कौन से प्रोग्राम होते हैं। उसको बोलते थे oh you have this program this day, don't worry please go.
You don't have to mark absent also, don't take leave, will will take care. ना, बस वो, वो प्रसाद रखते रहना वहाँ पे, उसको बंद मत करना। तो इस प्रकार ठाकुर जी का जहाँ प्रसाद है ना, वहाँ पे हृदय परिवर्तन होता है, वहाँ पे हार्ट ट्रांसफॉर्म होता है। ऐसे कितने लोग हैं ना जिनके घर लगता है कि जल्लाद लोग बैठे हैं ना, मगर जैसे जैसे उन्होंने प्रसाद खिलाना शुरू किया तो फिर पता लगा कि अरे जल्लाद नहीं है, इसके अंदर भी कृष्ण का एक आत्मा बैठी है ना। ऊपर से बेशक ये बड़े ही अहंकारी प्रतीत होते हों है ना, बड़े ही भयंकर प्रतीत होते हों, मगर है तो ये कृष्ण के अंश। तो जैसे ही कृष्ण के चखा हुआ जो प्रसाद है उनके मुख लगता है तो उनका हृदय परिवर्तित होने लग जाता है और वो भी अब फेवरेबल बन जाते हैं। हाँ, पहले तो इतने हमें मना करते थे मंदिर जाने को, है ना, इतना बाधाएं डालते थे, मगर अब अब बोलते हैं, बोले ठीक है तेरे को मंदिर जाना तू जा, मैं तेरे को छोड़ के आ जाऊंगा, अंदर नहीं जाऊंगा, है ना। अब छोड़ने तक आते हैं मंदिर। तो किसका प्रभाव है? प्रसाद का। तो प्रसाद इज वेरी हार्ट ट्रांसफॉर्मिंग. तो ऐसे ही जब हर घर एक मंदिर बन जाता है जहाँ पे ठाकुर जी विराजमान होते हैं, तो वहाँ पे जो जो भी भोग है वो प्रसाद बन जाता है। तो उनको जब हम खिलाते हैं अपने परिजनों को, अपने आसपास के पड़ोसियों को, तो वो सब भगवान के प्रति आकर्षित होते हैं। और क्योंकि भगवान के प्रति आकर्षित हो रहे हैं तो आपके प्रति भी बड़े ही फेवरेबल हो जाते हैं। तो या तो वो आपके फ्रेंड्स बन जाएंगे या आपके फेवरेबल हो जाएंगे। यही हमें चाहिए कि सब लोग है ना हमारे मित्र बन जाएं, और हम क्या करेंगे फिर उनको कृष्ण का मित्र बनाएंगे। तो इस प्रकार प्रचार बढ़ता है प्रसाद के माध्यम से। ओके। तो जैसे ही हम ठाकुर जी के विग्रहों का दर्शन करते हैं तो हमें स्मरण होता है भगवान के फॉर्म का, अलग अलग फॉर्म्स का, उनकी जो उन्होंने लीलाएं करी हैं उसका स्मरण होता है। जैसे जब आप राधा रमन जी का दर्शन करेंगे तो क्या याद आता है? हमें गोपाल भट्ट गोस्वामी का स्मरण होता है कि गोपाल भट्ट गोस्वामी के पास एक शिला थी, मगर एक बार एक व्यापारी आया था और आके उनको बहुत सारे वस्त्र दे गया, आभूषण दे गया। अब वो बोले कि इस शिला के ऊपर, पत्थर के ऊपर क्या मैं वस्त्र पहनाऊंगा, क्या आभूषण चढ़ाऊंगा? तो उनकी बड़ी तीव्र इच्छा हुई कि काश मेरे पास भी विग्रह होते। तो उन्हें बस ये इच्छा प्रकट करी और रात को पोटली में सुलाया अपने शिला को, क्योंकि उस समय सारे जो आचार्य होते थे सबके पास विग्रह होते थे, मगर गोपाल भट्ट गोस्वामी के पास एक शिला थी बस। तो अगले दिन जब उठे तो देखा कि वो शिला वो परिवर्तित हो चुके किसके रूप में? राधा रमन लाल की।
तो ये स्वतः प्रकट शिला है, किसी ने उनको कार्व नहीं किया है, कोई बनाया नहीं है वो मूर्ति को, वो स्वतः ही प्रकट हुई है। जिस प्रकार जब हम विग्रहों का दर्शन करते हैं तो उससे संबंधित जो भी लीलाएँ हैं ना, उनका स्मरण होता है। जब हम साक्षी गोपाल का दर्शन करते हैं, तो पुरी जाएँगे तो वहाँ पास में ही है साक्षी गोपाल का विग्रह, तो वहाँ पे आपको स्मरण होगा कि वो लीला का, कि ये ये जो विग्रह है ये चल के गए थे, इतनी दूर चल के चले गए साक्षी देने के लिए अपने भक्त के लिए। आप गोपाल जी का दर्शन करते हैं ना, तो किसका स्मरण होता है? माधवेंद्र पुरी पाद का। यही गोपाल जी हैं जिनको, जिन्होंने बोला था कि मेरे लिए चंदन लेके आओ ना, तो उनके जो भक्त हैं माधवेंद्र पुरी, वो 1800 किलोमीटर पैदल चल पड़े, जगन्नाथपुरी चल, चले गए अपने इष्ट देव गोपाल जी के लिए चंदन लाने के लिए। तो इस प्रकार जब हम विग्रहों का दर्शन करते हैं तो उनसे संबंधित जो भी लीलाएँ हैं वो उद्धृत होती हैं। जगन्नाथ जी का हम दर्शन करते हैं तो महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु का स्मरण होता है कि किस प्रकार चैतन्य महाप्रभु भावावेश में आ जाते थे जगन्नाथ जी का दर्शन करते हुए, जोर जोर से जंप लगाते थे और कई बार गिर पड़ते थे जगन्नाथ जी का दर्शन करते हुए। जब पहली बार महाप्रभु ने दर्शन किया तो चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ जी का नाम ही ले पाए, ज, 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 वहीं पे गिर गए ना भावावेश में। तो इस प्रकार दर्श, भगवान के दर्शन मात्र से ही हमें उनकी लीलाओं का स्मरण होता है। क्षीरचोर गोपीनाथ, जब उनके बारे में सुनते हैं तो फिर स्मरण होता है माधवेंद्र पुरी पाद का कि अरे ये भगवान है, चोर है, चोर है, भगवान है। ना क्या किया, अपने भक्त के लिए खीर चुरा ली इन्होंने। बारह प्याले लगाए थे भोग खीर का, मगर वापस जो पुजारी को ग्यारह प्याले ही मिले, है ना, एक क्या कर लिया, छुपा के रख लिया। और फिर पुजारी को बोलते हैं कि जाओ ढूंढ के लाओ, कहाँ है माधवेंद्र पुरी, और उसको एक खीर का प्याला दे दो। क्योंकि माधवेंद्र पुरी ने इच्छा व्यक्त करी थी कि ठाकुर जी ये, ये जो खीर है मैं एक बार चख लूं इसको, ताकि मैं अपने गोपाल जी के लिए भी ऐसे खीर बना पाऊं। मगर जैसे ये विचार आ रहा था तो अंदर से बड़ी ग्लानि हुई कि अरे ये तो अभी ठाकुर जी को भोग नहीं लगा है, ये प्रसाद नहीं है, मैंने भोग को पाने की इच्छा करी, जबकि इच्छा किसके लिए थी, अपने लिए नहीं थी, ठाकुर जी को भोग लगाने के लिए ऐसी खीर बनाने की उनकी इच्छा थी। मगर क्यों ऐसी इच्छा जागृत हुई मेरे अंदर, अपने आप को बड़ा ही कोस रहे हैं। और फिर उन्होंने वहां से चले गए। मगर ठाकुर जी ने तो सुन लिया कि इसकी इच्छा है ऐसी खीर चखने की, तो वो, अ, खीर, अमृत के लिए खीर क्या किया ठाकुर जी ने, छुपा ली और बाद में जाके अपने पुजारी को प्रस्तुत करी माधवेंद्रपुरी को देने के लिए। तो इस प्रकार विग्रहों का जब हम दर्शन करते हैं तो उनसे संबंधित लीलाओं का स्मरण होता है। अब प्रश्न है कि डीटी वर्शिप क्यों करनी चाहिए हमें? Why to do deity worship? अर्चा विग्रहों की सेवा क्यों करनी चाहिए? क्योंकि हमारे कलयुग का जो प्रोसेस है वो तो है नाम संकीर्तन। हरे नाम हरे नाम, हरे नामे केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा। कि हरि नाम हरि नाम हरि नाम ही एकमात्र उपाय है, इसके अलावा कोई और उपाय नहीं है। तो जब हरि नाम उपाय है तो फिर हमें अर्चे विग्रह की सेवा क्यों करनी चाहिए? हाँ हरि नाम तो उपाय है, हरि नाम ही एकमात्र उपाय है, हरि नाम ही धर्म है कलयुग का। मगर हरि नाम कैसे लेना है? निरपराध नाम लोई लो, बिना अपराध के नाम लेना है। मगर क्योंकि हमारी पुरानी इतनी गंदी आदतें हैं, हम बार बार अपराध करते रहते हैं, हम नियम कानून में रहना नहीं चाहते हैं, इसलिए वो हरि नाम भी हमारे ऊपर प्रभाव नहीं डाल पाता है। तो हाँ, हरि नाम अपने आप में बड़ा सक्षम है, हरि नाम अपने आप में बहुत शक्तिशाली है, हरि नाम लेने मात्र से हमारा उद्धार हो सकता है। मगर क्योंकि हम वो हरि नाम बिना अपराध के नहीं ले पाते हैं, इसलिए भगवान अर्चा विग्रह के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं। तो एक, एक सामंजस्य बिठाते हैं भगवान भागवत विधि में और पांच रात्रि की विधि में। दो प्रकार से भगवान की सेवा होती है, एक होती है भागवत विधि और एक होती है पांच रात्रि की विधि। भागवत विधि मतलब भगवान का स्मरण करना, भगवान का नाम जप करना, भगवान की लीलाओं का श्रवण करना, यह है भागवत विधि, जिसमें बहुत ज्यादा रूल्स रेगुलेशंस नहीं है। एक होती है पांच रात्रि की विधि, जो भगवान के अर्चे विग्रह में अपनाई जाती है, जिसमें बड़े सारे नियम कानून होते हैं, बड़े सारे रूल्स होते हैं, डिसिप्लिन होता है। नहीं, अर्चे विग्रह की सेवा में सुबह साढ़े चार बजे दर्शन खुलना है। हर रोज खुलता है कि नहीं? किसी दिन पांच बजे है क्या? बोले नहीं आई तो ठाकुर जी सो रहे हैं जी, है ना। खैर ठाकुर जी सो नहीं रहोगे, उस दिन पुजारी सो रहा होगा, उसकी नींद नहीं खुल पाई होगी तो मंदिर लेट होगा। मगर ऐसा होता नहीं है। क्यों? क्योंकि बड़ी तल्लीनता से अर्चा विग्रह की सेवा करी जाती है रूल्स रेगुलेशंस के साथ। इतने बजे भोग लगना है, इतने बजे ये श्रृंगार होगा, इतने बजे शयन करेंगे, तो बड़ा ही रेगुलेटेड है। तो यह पंच पांच रात्रि की विधि जो नारद जी ने दी है, इसलिए इसको नारद पांच रात्रि की विधि भी बोला जाता है। तो एक साइड बड़े सारे रूल्स रेगुलेशंस हैं पांच रात्रि की विधि में, और एक तरफ है भागवत विधि जहां पे कोई नियम नहीं है। तत्रार्पिता नियमिता स्मरणे न काला। चैतन्य महाप्रभु ने क्या बोला? हरि नाम में कोई नियम कानून नहीं है, एक शराबी भी ले सकता है हरि नाम। एक डिवोटी बड़े अच्छा सुनाते हैं, वो कॉलेज में प्रीचिंग किया करते थे और उनकी एक बार इच्छा हुई, उन्होंने ना कथा सुन ली थी जगाई मधाई के उद्धार की, कि हरि नाम इतना शक्तिशाली है कि जगाई मधाई जैसे लोगों का भी उद्धार कर देता है। तो उनको भी लगा कि थोड़ा हम भी ट्रेस ट्रेस कर लेते हैं। तो कॉलेज में तो बड़े सारे पियक्कड़ लोग मिल जाते हैं। तो उन्होंने सोचा कि इसको, ये जो ये शराबी है इसको लेके जाऊंगा प्रोग्राम में।
तो उसके पास जाते हैं, पूछते हैं उससे कि चल तू चल। बोले देख चल तो लूँगा मैं, मगर इसको छोड़ नहीं सकता, ये साथ जाएगी क्या? तो उन्होंने सोचा कि फ़ोन करके पूछता हूँ प्रभु जी से, प्रभु जी ये बोतल साथ आएगी क्या? बोला फ़ोन कर लिया तो फिर मेरे को भी नहीं आने देंगे, कैसे लोगों को प्रचार कर रहा है। तो फिर वो प्रभु जी ने उसको ऑप्शन दिया, बोले ठीक ऐसा करते हैं कि ये जो तेरी बोतल है ना, ये कमरे के बाहर रख देते हैं, जब भी तेरे को इच्छा हो ना, तेरे को कंट्रोल ना हो तो कमरे चला जाए कमरे के बाहर, एक दो पैग लगाए अंदर आ जाइए, फिर आराम से फिर तो सुनता रही हो। तो ये आ गया अंदर, उसको ले आए। वो बेचारा तो उसको ऐसे हिल रहा पूरा। आधे घंटे बाद उसको लगी ललक कि अब तो जा रहा है बाहर। तो इससे इसकी वो प्रभु जी की तरफ देखते हैं तो इशारा करते हैं जा जल्दी जा ना, थोड़ा टॉनिक लेके आ बाहर से। तो पी के आता है एक दो घूंट, फिर अंदर आके बैठ जाता है। तो ऐसे ही बड़ी मुश्किल से उसने दो घंटे निकाल लिए। अब दो घंटे में चार बार पी चुका है और आंखें ऐसे ही हिल रही हैं पूरी उसकी। तो बाद में जो प्रवक्ता थे उन्होंने बुलाया कि बड़ा ही अटेंटिवली सुन रहे हैं, एक जगह बैठ के सुन रहे हैं, उनको लगा कि बड़ा अच्छा श्रोता है, तो उसको बुलाते हैं आगे और पूछते हैं कि कौन सा, क्या नाम है तुम्हारा? तो उसके आंसर करने से पहले वो प्रभु जी आंसर कर देते हैं, बोले सर इसका नाम रमेश है। कौन से डिपार्टमेंट में है? बोले सिविल इंजीनियरिंग में है। आ, कौन से ईयर में है? बोले सेकेंड ईयर में। बोले मैं उनसे पूछ रहा हूँ, आपके जवाब दे रहे हो। बोले प्रभु जी अभी नया नया है ना, शर्माते हैं, क्योंकि पता है बोल लेगा तो फिर पता लग जाएगा। तो उसको ना वो माला दे देते हैं, हरि नाम की माला। तो माला ले लेता है। अब उसको ये नहीं पता कि माला डालनी का है, क्योंकि उस समय बीड बैग तो मिलते नहीं थे ना। तो माला हाथ में ले ली तो चला गया। अब एक हाथ में उसके <laughs> बोतल है और एक हाथ में माला है, और पूरे कॉलेज को आगे बोल रहा है मैंने ISKCON ज्वाइन कर लिया, I joined ISKCON. और जब वो प्रभु जी को पता लगा उनको लगा यार ये तो बड़ा अच्छा प्रचार कर रहा है यहाँ पे, है ना, कि ये कौन सा तरीका होता है ISKCON ज्वाइन करने का कि हाथ साथ में बोतल भी मिलती है फ्री में आपको। तो बड़ी मुश्किल से उसको माला छुड़वाई वहाँ से। तो बाद में बताया कि एक चीज़ मिलेगी आपको, या तो बोतल मिलेगी या माला मिलेगी। तो तत्रार्पिता नियमित स्मरणे न काला की, किसी भी आप अवस्था में क्यों ना हो, हरि नाम आपका उद्धार करता है। ये भागवत विधि है, इसमें नियम कानून नहीं है। आप सुबह उठे हैं ना, आपने स्नान भी नहीं किया तभी आप क्या कर सकते हैं, हरि नाम ले सकते हैं, आपको लाभ देगा। इवन कोई मांसाहार कर रहा है, कोई शराब पी रहा है, वो भी हरि नाम लेगा, उसको भी लाभ मिलेगा। तो ये चैतन्य महाप्रभु की कृपा है, उनका औदार्य है हम जैसे बद्ध जीवात्माओं के लिए कि भैया कैसे कैसे नाम तो ले ले तू।
तू स्कूल में एडमिशन ले ले बस, पास हम कराएँगे, है ना। उसमें चीटिंग करानी पड़े ना, किसी कॉपी देने पड़े ना, ग्रेस मार्क देने पड़े, जो भी करना पड़े हम करेंगे, बट तू स्कूल में एडमिशन ले ले, है ना, आ जा तू। तो इस प्रकार चैतन्य महाप्रभु की कृपा है हम सबके ऊपर। मगर क्योंकि हम नियमों का पालन नहीं कर पाते, हम हरि नाम भी अच्छे से नहीं ले पाते हैं, फिर उसके लिए हमें पांच रात्रि की विधि का सहारा लेना पड़ता है, रूल्स को फॉलो करने के लिए, अपने आप को डिसिप्लिन में लाने के लिए। तो इसलिए चैतन्य महाप्रभु ने, श्रील प्रभुपाद ने हमें अर्चा विग्रह दिए हैं कि अर्चा विग्रह की सेवा भी हम साथ साथ करें भागवत विधि के साथ, ताकि हम अपने आप को डिसिप्लिन में रख पाएं। और जब डिसिप्लिन में आएंगे तो फिर हम हरि नाम भी क्या ले पाएंगे, अटेंटिवली ले पाएंगे, ध्यानपूर्वक हरि नाम ले पाएंगे। और फिर उस ध्यानपूर्वक हरि नाम लेने से हम, हमारा उद्धार होगा। तो अल्टीमेटली तो क्या लेना है, हरि नाम ही लेना है, हरि नाम ही सार है, उसके अलावा कोई और उपाय नहीं है। मगर हरि नाम को लेने के लिए हमें भगवान के अर्चे विग्रहों का सहारा लेना पड़ता है। तो बहुत सारे फायदे हैं अर्चे विग्रह की सेवा करने के लिए, स्पेशली गृहस्थों के लिए, जो घरों में रहते हैं, जो गृहस्थ जीवन में रहते हैं, जो शादीशुदा हैं, उनके लिए बहुत ही लाभप्रद है अपने घर में अर्चे विग्रहों की सेवा करना। क्यों? क्योंकि अर्चे विग्रह की जब आप सेवा करेंगे तो आपको अपना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपको अपनी एनर्जी इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। Deity worship is a very laborious process, इतना आसान नहीं है। जैसे बच्चा पालना आसान है क्या? तोते उड़ जाते हैं बच्चा पालने में ना, नानी दादी सब याद आ जाएंगे आपको। तो ऐसी एक और आपने अर्चे विग्रह लिया है अपने घर में जो बच्चे के समान है, तो उनको पालना वो आसान नहीं है ना। उसमें आपको अपनी फिजिकल एनर्जी, आपको अपनी मेंटल एनर्जी इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। तो क्या करेंगे आप, अपने आप को फोकस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा भगवान की सेवा में, उनके बारे में चिंतन करेंगे, और जिसका चिंतन होगा उसका, उसका आप हमेशा स्मरण करेंगे, उसके बारे में हम हमेशा, अ, उनको याद करते रहेंगे। तो इस प्रकार अर्चा विग्रह की सेवा करने से हमारा आकर्षण बढ़ेगा भगवान के प्रति, हमारा एब्जॉर्प्शन बढ़ेगा भगवान के प्रति। तो अभी जो हमारी चेतना है, जो इंद्रिय तृप्ति में लगी हुई है, जो भोग वृत्ति में लगी हुई है, वहां से हमारी चेतना बाहर निकलेगी और भगवान की सेवा में हम अपने आप को एब्जॉर्ब कर पाएंगे। इतना आसान नहीं है इंद्रिय तृप्ति को छोड़ना, स्पेशली गृहस्थ जीवन में। गृहस्थ जीवन में जब अगर नियम कानून नहीं है तो क्या बन जाता है, वो गृहमेधी जीवन बन जाता है। कई बार लोगों को लगता है कि देखो जी अब तो हमें शादी हो गई हमारी, अब हम जो मन करें हम कर सकते हैं। प्रभुपाद जी बोलते हैं Grihastha life does not mean legalised prostitution. बड़ी हैवी स्टेटमेंट है कि ऐसे नहीं कि अब हमारी शादी हो गई है तो जो हम मन, हमारी इच्छा हो रही है, हमारा मन कर रहा हम कर रहे हैं। अब वो वैश्यावृत्ति नहीं है कि अब तो लीगल हो गया जी, ठप्पा लगा लिया हमें, गवर्नमेंट कोर्ट का ऑर्डर आ गया है, हम शादीशुदा हैं। नो, गृहस्थ जीवन में भी क्या है, वो एक आश्रम कहलाता है। आश्रम में रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, वहाँ नियम कानून होते हैं, नियमों का पालन करना होता है। तो अगर नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं तो वो, वो जीवन भी क्या है, वो गृहमेधी जीवन बन जाता है। और फिर वो बन जाता है अंधकूप, डार्क वेल। कई बार लोग डराते हैं कि शादी मत करिए, वो तो क्या है, अंधा कुआँ है। अंधा कुआँ किसके लिए है? जो नियमों का पालन नहीं कर रहा है। मगर जो कृष्ण को सेंटर में रखकर अपने गृहस्थ जीवन को चला रहा है, उसके लिए तो वो भी, अ, वृंदावन के समान है, वो भी गोलोक के समान है। जनस्य मोहो अहम अयम ममेति पुंसा स्त्रिया मिथुनी भावमेतम तयो मिथो हृदय ग्रंथि माहु। पुंसा स्त्रिया मिथुनी भावमेतम। हमारा इस संसार में अस्तित्व क्यों है? उसका एक ही रीजन है, the attraction between man and woman. इसी कारण हम इस संसार में बने हुए हैं, अभी नहीं, जन्मों जन्मों से बने हुए हैं। The attraction between opposite gender. पुंसा स्त्रिया मिथुनु भयमेतम तयो मितो हृदय ग्रंथि माहु। इसके कारण क्या बन गया, हृदय में एक नोट बन गई है, एक गांठ बन गई है, आसक्ति की गांठ। आसक्ति मतलब जो आसक्ति है जा नहीं सकती है, वो है आसक्ति। उसका आना बड़ा आसान है, किसी से आकर्षित बड़ी जल्दी हो जाते हैं, मगर छोड़ पाना उतना ही मुश्किल होता है। तो इस आसक्ति की गांठ ये हमारी हृदय में बंधी हुई है। इसके कारण क्या है, हम सबको जो भी मेरे आसपास लोग हैं उनको अपना मान लेते हैं। जनस्य मोहो अहम अयम ममेति। जो मेरे आसपास के जन हैं वो बोलते हैं ये मैं हूं, ये मेरा है, और इसके अलावा हम कुछ सोच नहीं पाते हैं। मैं और मेरा, हमारा जीवन का लक्ष्य बस यही बन जाता है कि मुझे पैसा कमाना है, किसके लिए? मेरे अपनों के लिए। उससे बात क्या, कुछ और नहीं, कुछ समझ नहीं आता है। पाँच दिन पैसा कमाएँगे किस लिए? दो दिन उड़ाने के लिए। On weekdays we are busy, on weekends we are super busy. On weekends we earn, on, on weekdays we earn, on weekends हम उसको उड़ाते हैं। यही है बस, यही है गृहमेधी जीवन। इसके अलावा क्या है? मगर जो भक्त है वो इससे परे सोच पाता है, वो जान पाता है कि नहीं, मैं कृष्ण का दास हूं, मुझे कृष्ण की सेवा करनी है। हाँ, ये जो परिजन है ये कृष्ण ने मुझे दिए हैं इनकी, ताकि मैं इनको भी कृष्ण की सेवा में लगाऊँ और इनके माध्यम से मैं भी सेवा कर पाऊँ। तो तब जाके वो गृहस्थ आश्रम बनता है।
तो ऐसी जब विग्रह घर में आते हैं तो हम इस अंधकूप से बाहर निकल पाते हैं, अपनी आसक्तियों को कम कर पाते हैं और अपनी आसक्ति भगवान श्री कृष्ण में बढ़ा पाते हैं। तो इसलिए बड़ा जरूरी है अपने घरों में भगवान की सेवा करना अर्चा विग्रह के रूप में। अब कई बार प्रश्न आता है कि अरे सबको डीटीज लाने के घर में? नहीं, सबको डीटीज लाने की जरूरत नहीं है। जो आपका भी ऑल्टर है जिसमें फोटो है वो भी अर्चा विग्रह से अभिन्न नहीं है। जैसे हमने पिछली बार चर्चा करी थी, शैली दारूमयी लोई लिप्या लेखा च शैकती मनोमयी मनो मणिमयी प्रेमाष्ट अष्टप्रिया। तो ये जो अष्ट रूप है भगवान के, या तो पत्थर के रूप में, या लकड़ी के रूप में, या मेटल के रूप में, या पेंटिंग के रूप में, ये सब एक समान है। तो अगर आपके घर में एक, एक पेंटिंग भी है भगवान की, वो भी अर्चा विग्रही है, तो उसकी सेवा भी हमें करनी चाहिए, मगर किसके रूप में? नियमित रूप से, रेगुलरली, कंसिस्टेंटली हमें उनकी सेवा करनी चाहिए। तो हम फिर असली में इस अंधकूप से, गृहस्थ गृहमेधी के अंधकूप से बाहर निकलकर हम गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर पाएंगे और भगवान के प्रति जो प्रेम है वो अंगीकार कर पाएंगे। साथ में जब हम अर्चा विग्रह की सेवा करते हैं तो हम ये जान पाते हैं कि ये जो घर है, ये जो परिजन है, ये जो प्रॉपर्टी है, ये मेरी नहीं है, ठाकुर जी की है। मेरे घर में ठाकुर जी नहीं रह रहे, ठाकुर जी के घर में मैं रह रहा हूं। उन्होंने मुझे आश्रय दिया है इस घर में रहने के लिए, क्योंकि सब संपत्ति उन्हीं की है ना। भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम, सारे लोगों के ईश्वर हैं भगवान। मगर देखिए कितनी कृपा है कि उन्होंने मेरे लिए भी एक जगह दे दी है, ताकि हम भी वहां पर सुख संपत्ति, सुख सुख सुविधाएं हम अर्जित कर पाए और वहां पर रह पाए। काफी ऐसे घर होते हैं जिनके पास अनंत रिसोर्सेज हैं, बड़ी सारी सुविधाएं हैं, बड़े सारे ऐश्वर्य हैं, बड़ी लग्जरी है। They are so rich but internally they are so poor ना कि उनके घर में इतनी भी जगह नहीं कि ठाकुर जी को अच्छे से रख पाए। ना, खुद बड़ा महल है मगर भगवान को कहाँ रखा होगा? वो सीढ़ियों के नीचे खोखे में हल्का सा ना, छोटा सा एक वहां पे वो मंदिर रख दिया होगा वहां पे ना, बिल्कुल अंधेरा होगा वहां पे, वहां पे ठाकुर जी रख देंगे। कभी आते जाते देख लिया कि इनको ना, ये भी है हमारे घर में। तो ये कृपणता है। बल्कि ठाकुर जी का जो स्थान है वो अपने स्थान से बड़ा होना चाहिए, अपने स्थान से और सुंदर होना चाहिए। तो सारे ऐश्वर्य किनके हैं? उनके हैं, और उनकी कृपा से मुझे भी मिल रहे हैं। इस भावना से हमें भगवान की सेवा करनी चाहिए।
ओके, अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, स्टैंडर्ड्स ऑफ डीटी वर्शिप। क्या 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 स्टैंडर्ड्स हमें फॉलो करने चाहिए। जैसे मंदिरों में भगवान को स्थापित किया जाता है तो मंदिरों में प्राण प्रतिष्ठा होती है ठाकुर जी की। भगवान की बहुत सारी मूर्तियाँ हैं, मगर हर मूर्ति में भगवान नहीं होते हैं। किस मूर्ति में होते हैं? जिस मूर्ति में भगवान का आह्वान किया जाता है और वहां पे प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, भक्तों के द्वारा भगवान का आह्वान किया जाता है उस मूर्ति में, तो भगवान विराजमान होते हैं और निरंतर फिर उनका सेवा पूजा होता है और उनके समक्ष कथा कीर्तन होता है, तो ठाकुर जी वहीं पे रहते हैं। तो ये मंदिर का स्टैंडर्ड है कि मंदिर में जब विग्रह, जब मूर्ति लाई जाती है उसकी प्राण प्रतिष्ठा होती है और फिर वहां सेवा उसकी आगे चलती है। और जो प्राण प्रतिष्ठित जो विग्रह है उनको कभी त्यागा नहीं जा सकता। That is for life. ऐसे नहीं कि अब पसंद नहीं आई जी हमें, इनको छोड़ देते, नए वाले ले आते हैं। नहीं, अब विग्रह आ गया तो उनकी जीवन भर सेवा होगी। ठीक है, आप नहीं कर सकते, कोई और करेगा, बट सेवा इनकी होगी। मगर जब घरों में हम विग्रह स्थापना की सोचते हैं तो घरों में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती है, घरों में वेलकमिंग होती है भगवान की। We welcome the Lord. कैसे वेलकम करते हैं? भक्तों को बुलाते हैं, कीर्तन करते हैं, कथा करते हैं, इस प्रकार भगवान का आह्वान करते हैं। भगवान क्या बोलते हैं? कहाँ पे रहता हूं मैं? ना हम वसामि वैकुंठे योगी नाम हृदय न च मद्भक्ता यत्र गायन्ति तत्र तिष्ठामि नारदा। तो ना तो मैं वैकुंठ में रहता हूं और ना ही योगियों के हृदय में रहता हूं। कहां पे रहता हूं? जहां पे मेरे भक्त जोर जोर से हरि नाम लेते हैं वहां पे मैं रहता हूं। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नेक्स्ट क्वेश्चन कि क्या हम अपनी मर्जी से भगवान के विग्रहों को अपने घर में ला सकते हैं? आंसर इज नो। क्यों? क्योंकि ये बहुत बड़ी एक ड्यूटी है, एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इसके लिए हमें परमिशन लेनी चाहिए। हमारी जो अथॉरिटीज़ हैं, जो स्पिरिचुअल अथॉरिटीज़ हैं, उनसे परमिशन लेनी चाहिए। वो किस चीज़ की परमिशन देंगे? वो आपके योग्यता की परमिशन देंगे कि आप योग्य हैं कि नहीं ठाकुर जी की सेवा स्वीकार करने के लिए। जैसे कोई कंसीव करने जाते हैं तो क्या करते हैं? पहले डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं कि I am capable. ये ना हो कि आपने संतान को बुला तो लिया मगर आप उसकी केयर नहीं कर पा रहे हैं, देख नहीं पा रहे हैं, तो परमिशन ली जाती है। तो ऐसे ही हमें भी परमिशन लेनी चाहिए। ये नहीं कि अब ले, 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 प्रभु जी ये विग्रह ले आए जी हम अब इनकी सेवा शुरू कर दें, ऐसा नहीं होना चाहिए। We should first seek permission ताकि योग्यता देख पाएँ और उस योग्यता से आगे चलकर आप अच्छे से सेवा कर पाएँ, निरपराध सेवा कर पाएँ, और जो भी उसके लिए गाइडेंस है वो आपको प्रॉपरली मिल पाए, इसलिए हमें परमिशन लेनी चाहिए।
अब प्रश्न आता है कि कौन से विग्रह हम रख सकते हैं घरों में? तो विग्रह तो बड़े सारे हैं भगवान नरसिंह देव के विग्रह भी होते हैं, राधा कृष्ण के विग्रह भी होते हैं, है ना, जगन्नाथ जी के विग्रह भी होते हैं। तो अगर आप कलयुग में, द्वापर युग में होते तो द्वापर युग में आप राधा कृष्ण के विग्रह रख सकते थे, क्योंकि द्वापर युग के राजा हैं। अगर आप त्रेता युग में होते तो आप श्री रामचंद्र जी के विग्रह रख सकते थे। मगर हम कौन से युग में हैं? तो कलयुग के राजा ना तो भगवान कृष्णचंद्र हैं और ना ही भगवान रामचंद्र हैं, ना ही कोई और चंद्र है। कलयुग के राजा कौन है? गौरचंद्र भगवान की। तो आप जिस देश में हैं उसी देश की राजा की पूजा करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो फिर आपके ऊपर इल्जाम लग जाएगा, ये तो इटली वाले राजा के यहाँ पे पूजा कर रहा है, निकालो इसको देश से बाहर, भेजो इसको इटली भेजो। तो इसलिए अगर हम कलयुग में हैं तो कलयुग के राजा की हमें पूजा करनी चाहिए। ये गौर किशोरदास बाबा जी महाराज बोलते हैं। तो इसलिए प्रेफरेबल हमारे विग्रह कौन से होने चाहिए? श्री श्री गौर निताय की। और हमारे लिए बने बिल्कुल कलयुग के लोगों के लिए, हाँ। एकदम डफर क्लास, ढक्कन क्लास जो लोग हैं उनके लिए बने हैं गौर निताय। क्यों? क्योंकि कोई अपराध लेते नहीं है वो। जैसे हमने बताया पांच रास्ते की विधि में बड़े सारे नियम कानून हैं, और जब नियम कानून को पालन नहीं करेंगे तो क्या होगा? अपराध लगेगा। मगर ये गौर निताय ऐसे हैं कि वहां कोई अपराध है ही नहीं उनकी सेवा में। आप श्री वृंदावन धाम जाइए, वहां पे जितने आप पुण्य करते हैं, पुण्य मतलब भक्ति के कार्य करते हैं, तो उसका हजार गुना फल मिलता है। ये श्री धाम वृंदावन की महिमा है। आप एक माला जप करें, हजार माला जप करने का फल मिल जाएगा। आप एक रुपया दान करें, हजार रुपये दान करने का लाभ मिल जाएगा। तो ये वृंदावन की महिमा है। मगर उसी वृंदावन में अगर आप एक अपराध करें तो हजार अपराध का फल भी आपको लेना पड़ेगा। ये वृंदावन है। ये यथा माम प्रपद्यन्ते, भगवान कृष्ण कृष्ण तो इस, इस पे एक्ट करते हैं, इस रूल पे। मगर आप मायापुर चले जाएं, मायापुर क्या है? वो उदार धाम है। वहां पे कृपा तो बहुत है, वहां पे भी हजार गुना फल मिलेगा आपको, मगर अगर आप अपराध करेंगे तो अपराध का कोई फल नहीं है। तो वहां बस प्लस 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 है, वहां कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, है ना। आप मायापुर में जाएंगे और मायापुर में जाके सो गए, बोले मैं कहीं नहीं जाऊंगा, बस मैं सोने आया हूं, वहां पे छुट्टियां मनाने आया हूं। तो महाप्रभु बोले अरे इतना प्रणाम कर रहा है तू, तू चौबीस घंटे से मेरे को प्रणाम कर, आ गले लग जा। महाप्रभु अपना मान लेते हैं उसको। तो वहां पे आप जाके पिज्जा खाइए तो महाप्रभु बोलते अरे तू मेरा प्रसाद भरा है, तेरी इतनी तीव्रता है मेरा प्रसाद पाने की, ले तू और प्रसाद ले, तू और प्रसाद ले।
तो इस प्रकार वो उदारे है, कृपा ऐसे झलकती है वहां पे, है ना, लूट लीजिए जितनी लूट सकते हैं। तो ये मायापुर उदारे। तो ये श्री श्री गौर निताई की कृपा है कि कोई अपराध लेते नहीं है वो। ये जगाई मधाई, उन्होंने पत्थर मार दिया नित्यानंद प्रभु को, और नित्यानंद प्रभु क्या करते हैं, उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं चैतन्य महाप्रभु से कि महाप्रभु इनको मारिए मत ना, अगर आपको मारना है तो सब जीवात्माओं को मारना पड़ेगा, क्योंकि वो जो पाप करने की प्रवृत्ति है सबके अंदर है, सबके अंदर जगाई मधाई बैठे हैं। तो आप मारने नहीं आए लोगों को, आप क्या करना है, उनका उद्धार करने आए हरे कृष्ण महामंत्र के माध्यम से। तो ऐसी जब श्री श्री गौर निताई के सामने कोई हरि नाम लेता है तो गौर निताई उसको अपना मान लेते हैं, चाहे वो कितने पापी धापी क्यों ना हो। पापी धापी यत छीलो, हरि नाम उदारी लो, तार साक्षी जगाई मधाई। तो जगाई मधाई उसके साक्षी है कि कोई कितना भी पापी धापी क्यों ना हो, मगर अगर वो गौर निताई के शरण में आता है तो गौर निताई उसको अपना मानते हैं। चैतन्य महाप्रभु तो चिराग के निकले हुए हैं, वो ढूंढ रहे हैं ऐसे व्यक्ति को जो सबसे ज्यादा पापी हो। क्या करेंगे, उसको गोली से नहीं उड़ाएंगे, उसको क्या करेंगे, उसको अपना मान लेंगे, उसको कृष्ण का जो प्रेम है वो दे देंगे। तो ये श्री श्री गौर निताई की कृपा है। पात्र पात्र विचार नहीं, नाही स्थान स्थान, जे जहां ताए कहां तहां करे प्रेम दान। कोई पात्रता का, कोई अपात्रता का कोई विचार नहीं है। नो क्वालिफिकेशन, नो डिस्क्वालिफिकेशन। कोई कैसे भी व्यक्ति क्यों ना हो, बस वो चैतन्य महाप्रभु को एक बार पुकार ले, गौरंगा गौरंगा, तो महाप्रभु उसके समक्ष बैठे हैं उसको आलिंगन करने के लिए, उसको कृष्ण का प्रेम देने के लिए। वो प्रेम जो ब्रह्मा जी को भी नहीं मिलता है, ब्रह्मार दुर्लभ प्रेम, वो चैतन्य महाप्रभु उस व्यक्ति को प्रेम से दे देते हैं बिना उसकी पात्रता देखे हुए। तो ऐसी कौन, इसलिए कौन से विग्रह रखने चाहिए? श्री श्री गौर निताई की। तो प्रभुपाद जी ने हमें स्टैंडर्ड दिया है श्री श्री गौर निताई का विग्रह का एस्टेब्लिशमेंट का। साथ में अगर इच्छा है तो जगन्नाथ जी भी रख सकते हैं, वो भी कलयुग के अवतार हैं, वो भी कलयुग के लिए लोगों के लिए है ना। हम लोगों को प्रसाद बड़ा अच्छा लगता है ना। कई बार हो सकता है कि हम लेक्चर सुनते हुए सो रहे हों, हम लोग कीर्तन करते हुए सो सकते हैं, मगर प्रसाद पाते हुए कोई नहीं सोता है। तो वो प्रसाद के जो साक्षात कृपाल अवतार हैं जगन्नाथ स्वामी, उनको भी आप अपने घरों में स्थापित कर सकते हैं और उनको अच्छे से प्रसाद भोग लगाइए और जो भी प्रसाद है वो पाइए, हमारी शुद्धिकरण हो जाएगा और वो प्रसाद पाते पाते ही हम गोलोक धाम में पहुंच सकते हैं। जगन्नाथ स्वामी की। अच्छा ना, प्रभुपाद जी बोलते हैं मैंने दो भगवान दिए आपको, one is dancing God and one is eating God. ना, एक जो चैतन्य महाप्रभु नृत्य करते रहते हैं ना, हमें डांस करना बड़ा अच्छा लगता है ना, ना कहीं भी वो बस पैर थिरकने लग जाते हैं हमें, तक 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 तक, मतलब कोई गाना नहीं गा रहा है, हल्का तबला बज रहा है, ट्यून बज रही है, तक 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 धड़क धड़क तक, शुरू हो जाते हैं हम लोग ना। क्यों? क्योंकि हमारे वो खुशी का एक्सप्रेशन है।
Dancing is expression of our of our inner happiness. तो उसके लिए हमारे बीच में आ गए हैं गौरांग महाप्रभु। क्या करिए बस ना, chanting, dancing, feasting and be happy. जप करिए, डांस करिए, प्रसाद पाइए और खुश रहिए। खुश रहना आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। To be happy is your birth right. तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? डांस करना पड़ेगा। डांस कौन करना दिखाएगा हमें? तो उसके लिए साक्षात हमारे समक्ष आते हैं गौरांग महाप्रभु, जो हमेशा नृत्य करते रहते हैं। उनके हाथ हमेशा खड़े हैं और खड़े करते हुए क्या करते हैं? वो हमेशा नृत्य कर रहे हैं, हमें इंस्पायर कर रहे हैं कि लोगों तुम भी डांस करो ना, मगर ये फिल्मी गानों पे नहीं, हरि नाम पे डांस करो। फिर क्या होगा? फिर ये जो माया तुम्हारा डांस करा रही है वो बंद हो जाएगा। हरि नाम में डांस करोगे तो फिर माया के समक्ष तुम्हें डांस नहीं करना पड़ेगा। कीर्तन ये जो शब्द है उसके उल्टा क्या है? नर्तकी। ना कीर्तन नहीं करेंगे तो माया के हाथों आप नर्तकी बजाएंगे, नर्तकी बन जाएंगे। तो माया बोलेगी ऊपर नीचे दाएं बाएं, यही करना पड़ेगा। माया करा रही है हमसे ना, उसी के ही ना हम कंट्रोल में हैं। जैसा वो नाच नचाती है हमें नचाना पड़ता है और बाद में बड़े ही दुखी हो जाते हैं हम माया के इस डांस को करते करते। बट नहीं, अब और नहीं, अब हम माया का डांस नहीं करेंगे, अब हम कृष्ण की प्रसन्नता के लिए नृत्य करेंगे। उसके लिए हमारे बीच में है श्री गौरांग महाप्रभु की। सो इज डांसिंग God. और दूसरे प्रभुपाद जी ने हमें भगवान दिए हैं ईटिंग God. हाँ, प्रसाद पाइए। ये जो जीवा है ये बड़ी ही दुर्दयी है। महाप्रसादे गोविंदे नाम ब्राह्मण वैष्णव स्वल्प पुण्यवताम राजन विश्वासने व्रजायते। शरीर अविद्या जाल, ये जो शरीर है ये अविद्या का जाल है। जड़ेंद्रियता है काल, इसमें बड़ी सारी इंद्रियां हैं जो बड़ी जड़ है और उनको पार कर पाना बड़ा मुश्किल है। हम फंस जाते हैं अपने इंद्रियों के चक्कर में। तार मध्य जीवाती, और इनके बीच में जो सेंटर पॉइंट है वो है जीवा। ये जीवा देखिए कितनी शक्तिशाली है ना, कितनी बड़ी होती है जीवा ना, घर जाके मापिएगा, अब ये अप्रोक्सीमेट बता दीजिए, ढाई तीन इंच की होती है। मगर सोचिए ढाई तीन इंच की जीवा है, ये छह फीट आदमी को कहाँ कहाँ घुमाती है, है ना। जब शादी का कार्ड आता है, जाते हैं आप शादी के मंडप पे, वहां पे हर जगह जाके प्रणाम मारते हैं ना, तो ये कौन घुमा रहा है आपको, है ना। पूरे जो फार्म हाउस होता है पूरा घूम के आते हैं ना, केवल केवल इस जीवा को तृप्त करने के लिए। तार मध्य जीवा आती है, जीवा सबसे डेंजरस है। लोभ माया सुदुर्मति, है ना। मगर इस जीवा को तृप्त करने के लिए क्या किया भगवान, आपने अपना प्रसाद हमें दे दिया, क्योंकि आपके प्रसाद पाने से हमारी जीवा तृप्त होती है, और फिर जीवा तृप्त होती है तो बाकी जो अंग हैं वो तृप्त हो जाते हैं। वाचो वेगम मनसा क्रोध वेगम जीवा वेगम उदर उपस्थ वेगम, ना, ये सारे जो लाइन में आते हैं वेग, ये सब कंट्रोल हो जाते हैं। आपके ये जीवा कंट्रोल में नहीं रहेगी तो आपकी वाणी कंट्रोल में नहीं रहेगी, आपकी वाणी कंट्रोल में नहीं रहेगी तो आपका उदर कंट्रोल में नहीं रहेगा, आपका उदर कंट्रोल में नहीं रहेगा तो आपके जेनिटल्स कंट्रोल में नहीं रहेंगे। तो ये पूरा लिंक है। तो सबसे महत्वपूर्ण क्या है? जीवा।
तो महाप्रभु बोलते हैं, भगवान बोलते हैं कि तुम्हें बहुत इच्छा है पिज्जा खाने की, चाउमीन खाने की, बर्गर खाने की, तो कोई बात नहीं, तो को मैं खिलाऊंगा, तेरे को मैं मंदिर का भी खिलाऊंगा, तो हमारे गोविंदास में आके खाइयो, तुम्हारे बेकरी में आके खाइयो, मगर बाहर का मत खा, तो नुक्कड़ का मत खा, तो मंदिर में आके खा, जो खाना वो खा, मैं खिलाऊंगा, घर में बना, मुझे भोग लगा। और फिर क्या होगा, सारे ये अंग कंट्रोल होंगे, सारे वे कंट्रोल होंगे। तो इस प्रकार ठाकुर जी की कृपा है कि अपना वो प्रसाद के रूप में हमें देते हैं। तो वो प्रसाद देने आए हमारे बीच में जगन्नाथ स्वामी की। तो आप जाते हैं जगन्नाथपुरी में तो क्या है, वहां प्रसाद की बाढ़ है, पूरा एक बाजार लगा हुआ है आनंद बाजार के नाम से। क्या करिए, पूरे दिन बैठे रहिए वहां पे, प्रसाद पाते रहिए। और जगन्नाथ जी की कृपा छुपी है उस प्रसाद में। वो जो प्रसाद है वो जगन्नाथ जी से अभिन्न है। अगर कोई मन-, जगन्नाथपुरी में जा रहा है, जगन्नाथ जी का दर्शन नहीं कर रहा, जगन्नाथपुरी का प्रसाद पाके आ रहा है, तो उसको उतनी ही कृपा मिलेगी जो जगन्नाथ जी के दर्शन की कृपा है। जगन्नाथ स्वामी की। और क्या चाहिए हमें, हमें भी तो यही चाहिए, प्रसाद चाहिए, है ना। तो कृष्णा नोज our nerves, है ना। जगन्नाथ जी जानते हैं कि इसको क्या चाहिए, वही दे देते हैं हमें। तो इस प्रकार प्रभुपाद जी के ने दो भगवान दिए हैं, dancing God and eating God. तो ये विग्रह रख सकते हैं आप, जगन्नाथ जी के विग्रह सक-, रख सकते हैं और, अ, गौर निताई के विग्रह रख सकते हैं। कई बार लोग पूछते हैं राधा कृष्ण के विग्रह, तो प्रभुपाद जी थोड़े हेजिटेंट हैं उसके लिए, है ना, हमें अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि राधा कृष्ण की जो भक्ति है वो हम सीधा नहीं कर पाएंगे। राधा कृष्ण की हमें भक्ति करनी है तो हमें किसके अनुगत होना पड़ेगा, गौर निताई के अनुगत होना पड़ेगा। गौर निताई हमें वो चाबी देते हैं कि हम ब्रज में प्रवेश कर पाए, है ना। तो Mayapur is a, uh, way to enter into Shri Vrindavan Dham. इसलिए हम, अ, हम अवॉइड करते हैं राधा कृष्ण की डायरेक्ट, अ, सेवा करने के लिए, तो उनके विग्रह हम जनरली नहीं रखते हैं। अब जो कर रहे हैं ठीक है, ऐसा नहीं कि वो अपराधी लोग हैं कि देखो जो राधा कृष्ण की भक्ति करते हैं, राधा कृष्ण के विग्रह रखे हुए हैं, जिनके घरों में है पहले से, that's okay. But अगर आप, जब आपको ज्ञान मिल रहा है तो उसके बाद हमें, अ, वो विग्रह ना रखकर कौन से विग्रह रखने, रखने चाहिए, गौर निताई और जगन्नाथ स्वामी। अब थोड़े स्टैंडर्ड्स की बात करते हैं। तो मंदिर के तो बहुत सारे, अ, सेट स्टैंडर्ड्स होते हैं। सुबह सुबह ठाकुर जी को उठाया जाता है, बाल भोग लगाया जाता है, मंगल आरती होती है ना, फिर उनका श्रृंगार होता है ना, फिर उनकी श-, शयन आरती होती है, सॉरी फिर उनकी श्रृंगार आरती होती है, फिर अलग अलग प्रकार के भोग लगाए जाते हैं पूरे दिन भर, फिर, अ, दिन में शयन कराया जाता है, फिर, अ, दर्शन खुलते हैं, फिर शाम को उनके दर्शन खुलते हैं, फिर उनको शयन कराया जाता है, बीच में भोग लगते हैं कितनी बार। तो ये मंदिर के स्टैंडर्ड्स हैं। तो जब घरों में विग्रह होते हैं तो हमें मंदिर के स्टैंडर्ड फॉलो करने की आवश्यकता नहीं है, हम अपने स्टैंडर्ड्स बना सकते हैं।
अपने घरों में। मगर जो स्टैंडर्ड आपने बनाया है उसको कंसिस्टेंटली फॉलो करना है। तो अगर आपने स्टैंडर्ड बनाया कि हाँ दिन में हम दो बार भोग लगाएंगे ठाकुर जी को, तो दो बार लगना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो एक्सपेक्ट करके बैठे हैं आएगा आएगा, और आप तो गायब हैं, है ना, आपने तो कहीं और पा लिया, वो बैठे वहाँ पे कि हर रोज तो इतने आठ बजे आ जाता था मेरे पास भोग लगाने के लिए, अब कहाँ गायब है। तो वो स्टैंडर्ड्स हमें फॉलो करने चाहिए। तो कुछ मिनिमम स्टैंडर्ड्स आप बनाइए और उसको फॉलो करिए कंसिस्टेंटली, तो उसमें कोई अपराध नहीं है। अगर आप मंदिर जैसे स्टैंडर्ड नहीं फॉलो कर पा रहे हैं मगर घर के स्टैंडर्ड आपने बनाए हुए हैं उसको कंसिस्टेंटली फॉलो कर रहे हैं, तो उसमें कोई अपराध नहीं है। और कम से कम दिन में दो बार आरती होनी चाहिए ठाकुर जी के। ऐसा नहीं कि आप भी सो रहे हैं और वो भी सो रहे हैं, चल रहा है जी, जब जागो तभी सवेरा, ऐसा नहीं। तो सुबह उठ के जल्दी उठ के उनकी आरती होनी चाहिए। तो ये वैधि भक्ति का पार्ट है। वैधि भक्ति मतलब नियम हमें पालन करने हैं, साधना भक्ति का प्रोसेस फॉलो करना है, हमें साधना करनी है। साधना मतलब हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करना है इन नियमों का। और जब हम आरती वगैरह कर रहे होते हैं तो हमें फोकस होकर करना चाहिए, ये नहीं कि हम इधर उधर मजाक कर रहे हैं, लाइटली नहीं लेना चाहिए हमें उसको। We should not treat अर्चा विग्रह वेरी चीपली, वेरी लाइटली, हल्के में नहीं लेना अर्चा विग्रह की, अरे तो ये तो फोटो है जी, देखते नहीं है, तो जब विग्रह आएंगे तब हम अच्छे से करेंगे, ऐसा नहीं है। वो जो फोटो भी है वो भी कृष्ण ही है, तो उनको भी बड़ी सतर्कता से हमें उनकी सेवा करनी चाहिए। अब प्रश्न आता है कि <clears throat> जब हम मंदिर में आए तो फिर क्या करें पीछे से? तो आइडियली जो प्रचारक हैं, जिनकी इच्छा है प्रचार करने की, तो उनको घर में विग्रह नहीं रखने चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप घर में विग्रह रख लिए तो फिर आप वहीं पे विग्रह की सेवा करनी पड़ेगी, फिर आप प्रचार नहीं कर पाएंगे, घर से बाहर निकल नहीं पाएंगे। तो ये बड़े ही प्रैक्टिकल, अ, हमने, अ, प्रॉब्लम देखी है। हमारे जो आचार्य हैं, वरिष्ठ आचार्य हैं, उन सबने बताया कि जो प्रचारक हैं जनरली वो विग्रह घर में ना रखें, ताकि वो अच्छे से प्रचार कर पाएं, वहां पे फोकस कर पाएं। क्योंकि प्रचार भी किसके लिए कर रहे हैं? कृष्ण की प्रसन्नता के लिए। तो गोल हमारा क्लियर होना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि हम अर्चा विग्रह की सेवा नहीं कर पा रहे, हम प्रचार ही कर रहे हैं जी तो हमारे जीवन में कुछ कमी है। नहीं, कोई कमी नहीं है, जो कमी होगी वो पूरा होगा। जो प्रचार में कृपा है वो कहीं और नहीं है। तो अगर ऐसी सेवा है या आपकी ऐसी प्रोपेंसिटी है कि मैं कृष्ण के लिए प्रचार कर सकता हूँ आगे चल के, तो आप, अ, अभी अवॉइड कर सकते हैं घर में विग्रह रखने के लिए। कई बार होता है कि हमें यात्राओं में जाना पड़ता है, तो ऐसे समय में क्या कीजिए, एक दो दिन के लिए अगर आपको जाना है तो आप वि-, विग्रहों को विश्राम कर सकते हैं, करा सकते हैं ना, उनके आसपास पानी रखिए, कुछ ड्राई फ्रूट्स रखिए, उनको विश्राम करा के जा सकते हैं एक दो दिन।
अगर घर में कोई और नहीं है पीछे तो घर में कोई है तो उनको केयर करनी चाहिए। हमें बच्चों को आदत डालनी चाहिए कि ताकि आपकी एब्सेंस में वो अर्चय विग्रह की सेवा कर पाए, उनको भोग वगैरह लगा पाए। मगर अगर आप नहीं है और घर में कोई और भी नहीं है, एक दो दिन के लिए आपको जाना है, विग्रहों को आप साथ नहीं ले जा सकते, तो आप उनको शयन करा सकते हैं। बेस्ट तो ये रहता है कि, कि किसी और डिवोटी को आप दे दीजिए ताकि वो सर्व कर पाए। और अगर लंबे समय तक जा रहे हैं तो ऐसा करना चाहिए, किसी और डिवोटी को हैंड ओवर करना चाहिए कि ये नहीं कि वो सात दिन सो ही रहे वो ना, बेचारे एक गिलास पानी रख दिया वही पीते जा रहे बार बार, पानी तो बदल दे, ऐसा नहीं करना चाहिए ना। तो हमें कॉन्शियस रहना है उन विग्रहों के प्रति, क्यों? क्योंकि केवल वो फोटो नहीं है, केवल वो विग्रह नहीं है। खैर फोटो तो आप कुछ और कर नहीं सकते हैं, बट एटलीस्ट अगर जिनके घर विग्रह हैं तो उनको बहुत सतर्क होना चाहिए इसके लिए। मंदिर में जाना हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। कई बार लोग क्या करते हैं कि विग्रहों की सेवा के कारण मंदिर में आ नहीं पाते हैं। जन्माष्टमी का फेस्टिवल बोले नहीं जी हम अपने घर में मना रहे हैं ना। अरे आवश्यकता यहाँ पे है आपकी ना। ठाकुर जी के अपने घर में विग्रहों के साथ तो आप तीन सौ चौंसठ दिन है, मगर एक दिन जन्माष्टमी के लिए निकलिए आप घर से बाहर ना, बेशक उन विग्रहों को साथ लेके आइए और उन विग्रहों की सुबह सेवा करके आप निकल आइए बाहर, पूरे दिन सेवा करिए यहाँ पे आके। तो temple should be our first priority, क्योंकि यहाँ पे भी विग्रह हैं ना। तो कई बार हम ये गलती बार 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 करते हैं, जिनके घरों में विग्रह हैं, कोई ना कोई फेस्टिवल मिस कर देंगे, कोई ना कोई प्रोग्राम मिस कर देंगे, कि इसके लिए रीज़न क्या देते हैं कि हमारे ठाकुर जी की सेवा है। बल्कि ठाकुर जी को साथ लेके आइए, उनको घूमना बड़ा पसंद है। चैतन्य महाप्रभु कभी एक जगह रुके क्या? ना, वो हमेशा भ्रमण करते रहे। पहले नवद्वीप में भ्रमण करते रहे ना, फिर जगन साउथ इंडिया चले गए, जगन्नाथपुरी में भ्रमण करते रहे ना, फिर नॉर्थ इंडिया आ गए, बनारस में गए, इलाहाबाद गए, वृंदावन गए, तो भ्रमण करते रहे। तो गौर निताई वो घूमने वाले भगवान हैं। ऐसे अपने विग्रहों को भी आप साथ लेके जाइए जहाँ जा रहे हैं, ताकि आपका सरेंडर उनके प्रति बना रहे, आपकी सेवा उनके प्रति हमेशा बनी रहे। ओके, तब हम थोड़ा डीटी वर्शिप के बारे में चर्चा करते हैं। बहुत डिटेल में बात नहीं करेंगे, हल्का सा हम आपको एक आइडिया देते हैं। तो पांच चीजें हैं डीटी वर्शिप में। सबसे पहला होता है अभिगमन। अभिगमन मतलब जब आप रात को सो रहे हैं और सुबह भगवान को उठाने से पहले आप क्या कर रहे हैं, that is called अभिगमन। तो उसमें हमारा हमेशा चिंतन बना रह-, रहना चाहिए कि सुबह मैं उठूंगा, सुबह उठ के मैं स्नान करूंगा और स्नान करने के बाद अपने अर्चय विग्रह को उठाऊंगा। कई बार क्या होता है, हम भूल जाते हैं ना, भगवान को भूल गए। आपने विग्रह तो स्थापित कर लिए घर में, मगर भूलने की टेंडेंसी बड़ी ज़्यादा है तो भूल ही गए। और फिर अगले दिन सुबह बारह बजे याद आता है वो तो सो ही रहे, पर्दा खोलो जी उनका। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दैट वो कॉन्शियसनेस हमेशा मेंटेन होनी चाहिए कि मेरे घर में एक और व्यक्ति भी है, वो मेरे हैं।
वो मेरे ऊपर डिपेंडेंट है, तो उनका स्मरण हमेशा बना रहना चाहिए। तो ये दिस इज कॉल्ड अभिगमन। फिर दूसरा है उपादान। उपादान मतलब जो भी पैराफर्नेलिया है, हाँ, उसको तैयारी करना, वो तदीय वस्तु कह, कहलाई जाती है कि उनके लिए जो भी अगरबत्ती चाहिए, जो भी दीपक चाहिए, मोरपंख, चामर, है ना, उसकी तैयारी करना, तो ये तदीय वस्तु है, इसको उपादान बोला जाता है। उसकी भी पहले से ही तैयारी करके रखना। फिर थर्ड है योग। योग मतलब आध्यात्मिक भावनाएं, स्पिरिचुअल इमोशंस, वो भी होनी चाहिए। कि ये नहीं कि बस वो बोल दिया है जी विग्रह की सेवा करने है, हम कर रहे हैं, ऐसे नहीं होना चाहिए। वो विग्रह ही होना चाहिए, वो गला ग्रह ना बन जाए कि गले का कांटा बन गया जी अब तो करना पड़ रहा है हमें। ऐसी भावना से हमें डीटी वर्शिप नहीं करनी चाहिए। इसलिए जैसे हमने बताया कि शुरुआत में हमें परमिशन लेनी चाहिए ताकि हम उसको कॉन्स्टेंटली कॉन्टिन्यूसली लंबे समय तक कर पाएँ। नहीं तो क्या होगा, हमें लगा शुरुआत में तो हम दूसरों को देख के ले आए, मगर बाद में हम कर नहीं पा रहे हैं, अब कर भी नहीं पा रहे और छोड़ सकते नहीं आप, तो फिर गले का फंदा समय फंस गए आप उसमें। ऐसा भाव ना हो। तो स्पिरिचुअल इमोशंस हमारी होनी चाहिए कि नहीं मैं ठाकुर जी को लाया हूँ, उनकी सेवा करनी है, इसके बिना मैं नहीं रह पाऊंगा और वो भी नहीं रह पाएंगे। तो वो भावनाएं कल्टीवेट करनी है हमें, तो ये योग कहलाता है। और साथ में आप फिर बाकी नियमों का पालन करेंगे कि अपने घर को आप मंदिर के समान मानेंगे, तो जूते चप्पल अंदर नहीं ले जाएंगे, तो शुद्धि अशुद्धि का आप ध्यान रखेंगे, शुचि मुचि का ध्यान रखेंगे, तो हर चीज़ के बारे में आप कॉन्शियस रहेंगे अब। तो ये स्पिरिचुअल इमोशंस को कैरी फॉरवर्ड करना है। फिर थर्ड है ईर्ष्या, फोर्थ है ईर्ष्या। ईर्ष्या मतलब श्रृंगार करना, ठाकुर को, ठाकुर जी का श्रृंगार करना, उनको भोग लगाना, ये सब ईर्ष्या में आता है। और फिफ्थ है स्वाध्याय, कि शास्त्रों का अध्ययन भी करना और प्रचार करना। तो ये जब पूरे पांच अंग होते हैं तो अर्चा विग्रह की पूर्ण सेवा होती है। तो हम अपने आप को, अगर हमारे घर में अर्चा विग्रह हम लाने की सोच रहे हैं, तो हमें देखना चाहिए कि इन पांचों को मैं अच्छे से इनका प्रैक्टिस कर रहा हूं कि नहीं। कई बार अर्चा विग्रह आ गया, हमें लगता है कि बस अब तो ठाकुर जी मेरे घर में ही है ना, मुझे कहीं और जाने की जरूरत क्या है, मुझे कुछ और पढ़ने की जरूरत क्या है, ठाकुर जी है मेरे घर में, कृष्णा बैठे हैं यहाँ पे, अभी क्या ग्रंथ पढ़ने, ग्रंथ पढ़ने के इसलिए तो पढ़ते थे ठाकुर जी के क्लोज आ जाए हम, अब तो उनके निकट आ गए, हम हमारे पास में रहते। तो ऐसी भावनाएं कई बार आने लग जाती हैं। नहीं, बल्कि अब तो और ज़्यादा आपकी श्रद्धा बढ़नी चाहिए शास्त्रों का अध्ययन करने के लिए, है ना। क्योंकि अगर पूछेगा कि ठाकुर जी के विग्रह क्यों हैं, इनकी थोड़ी लीलाएं बताइए, इनके थोड़े गुण बताइए, तो आप उन शास्त्रों के बेसिस पे वो बता पाएं। तो इसलिए स्वाध्याय बहुत जरूरी है। और ठाकुर जी की निरंतर अगर सेवा करनी है तो बिना स्वाध्याय के कर भी नहीं पाएंगे आप, ये गारंटी है, लिखवा लीजिए। अगर आपने अपने घर में ठाकुर जी ले आए हैं, विग्रह ले आए हैं, आप अध्ययन नहीं कर रहे हैं शास्त्रों का, तो थोड़े समय में वो जो भाव था वो भी चला जाएगा।
सेवा का भाव चला जाएगा। फिर आप बस वो मैकेनिकली उनकी सेवा कर रहे होंगे, आर्टिफिशियली उनकी सेवा कर रहे होंगे। तो वो सेवा का भाव, प्रेम का भाव मेंटेन करने के लिए, जागृत करने के लिए स्वाध्याय बहुत जरूरी है। तो जो भी सोचता है कि मैं बिना शास्त्रों को पढ़े कृष्ण प्रेम प्राप्त कर लूंगा, वो मूर्ख है, वो भ्रम में है, वो माया में है। बिना शास्त्रों के अध्ययन के कृष्ण प्रेम हासिल होने वाला नहीं है। ऐसा नहीं कि बस शास्त्र पढ़ने से कृष्ण प्रेम मिलेगा, नहीं, मगर उस भाव को मेंटेन करने के लिए शास्त्रों की आवश्यकता है। हरिनाम करने के लिए शास्त्रों की आवश्यकता है। जो सोचता है कि बिना शास्त्रों को पढ़े मैं लंबे समय तक हरिनाम कर पाऊंगा, वो भी मूर्ख है, वो इल्यूजन में है। क्यों? क्योंकि आपने फाउंडेशन तो बनाई नहीं, बड़ी बिल्डिंग बनाने की सोच रहे हैं आप, नींव तो आपकी हिल रही है ना, कोई हल्के से फूंक मारे और उड़ जाएंगे, पूरी बिल्डिंग ध्वस्त हो जाएगी आपकी। तो हमारी श्रद्धा केवल लौकिक श्रद्धा नहीं होनी चाहिए, हमारी श्रद्धा शास्त्रिक श्रद्धा होनी चाहिए, शास्त्रों पर आधारित होनी चाहिए मेरी श्रद्धा। मैं क्यों कर रहा हूं भगवान की सेवा, मुझे पता होना चाहिए। मैं क्यों हर्चा विग्रह लाया हूं, मुझे पता होना चाहिए। मैं क्यों वृंदावन जा रहा हूं, मुझे पता होना चाहिए। मैं क्यों कीर्तन करता हूं, मुझे पता होना चाहिए। मैं क्यों भोग लगा रहा हूं, उस चीज का रैशनल मुझे पता होना चाहिए। नहीं कि बस कर रहे हैं जी, बस सारी दुनिया कर रहे हैं तो मैं भी कर रहा हूं, फिर सारी दुनिया छोड़ के चलेगी, मैं भी छोड़ दिया, अब हम ISKCON में नहीं है जी। क्यों? क्योंकि वो लोग भी छोड़ के चले गए, मूर्ख हैं। क्यों? क्योंकि शास्त्रों का अध्ययन नहीं किया। फाउंडेशन सबसे इंपॉर्टेंट है बिल्डिंग के लिए, उस पर सबसे ज्यादा समय देना चाहिए। इसलिए प्रभुपाद जी ने बोला, क्या बोला कि बुक्स डिस्ट्रीब्यूट भी करिए, मगर डिस्ट्रीब्यूट करने से पहले पढ़िए भी ना। कुछ लोगों को डिस्ट्रीब्यूशन में बड़ा मजा आता है, लो जी आप किताब लो, आप किताब लो, बोले आपने पढ़ी और नहीं, हाँ पढ़ लो बस। तो बिल्डिंग बनानी है तो उसके लिए प्रयास करना पड़ेगा, उसके लिए फाउंडेशन देनी पड़ेगी। फाउंडेशन हमारा स्वाध्याय। फिर देखिए आप अच्छे से शास्त्रों का अध्ययन कर रहे हैं तो फिर आपको भगवान की सेवा में भी रस आएगा, आनंद आएगा, स्वतः ही प्रेम जागृत होगा। तो श्रवण कीर्तन से क्या होता है? स्मरण होता है। तो जितना ज़्यादा श्रवण और कीर्तन करेंगे उतना ज़्यादा स्मरण होगा। तो यह है स्वाध्याय। ठीक है, तो ये पांच चीजें विग्रह सेवा में, विग्रह सेवा को पूर्ण बनाती हैं। सबसे पहला अभिगमन, रात के सोने से सुबह विग्रह को उठाने तक। दूसरा ओके, थर्ड योगा, फोर्थ ईर्जा और फिफ्थ स्वाध्याय। ओके, तो अब हम आखिरी पड़ाव पे आ गए हैं डीटी वर्शिप के। अर्चा विग्रह की सेवा के लिए हमें षट शुद्धि करनी चाहिए। षट शुद्धि, छह प्रकार के शुद्धिकरण करने की आवश्यकता है। सबसे पहला होता है स्थान शुद्धि, कि जिस स्थान में आपका मंदिर है उसकी सफाई करना ना, उसके ऊपर नीचे सब सफाई करना। हम करते हैं ना मंदिर मार्जन, गुंडीचा मंदिर मार्जन, मगर वो केवल एक दिन ना रहे जब हम विग्रहों की सेवा, उनके मंदिर की सफाई कर रहे हो ना, ये हर रोज होना चाहिए। एटलीस्ट अपने आपका जो घर है वहाँ पे आ, मंदिर की सफाई एवरीडे होनी चाहिए।
कि कहीं आप उनको खिला रहे हैं, भोग लगा रहे हैं, और एक बार ऐसा हुआ था, भोग लगा रहे हैं और साथ में वृंदावन की बात है, वहाँ पे विग्रह थे और साथ में देखा तो बहुत सारी डस्ट है वहाँ पे। तो प्रभुपाद ने पूछा ये क्या है? तो डिवोटी बोलता है प्रभु, प्रभुपाद जी ये ब्रज की रज है। प्रभुपाद बोले ब्रज की रज नहीं है, तुम्हारे माया की रज है ना। तुम माया में हो, तुम्हें तो ये डस्ट दिख नहीं रही है, सामने सामने मिट्टी पड़ी है ठाकुर जी के मंदिर में, तुम्हें वो नहीं दिख रही, और उसका और जस्टिफिकेशन दे रहे हो। तो we should be conscious of that. कई बार हम क्या करते हैं, ऊपर दिखावा के लिए तो कर देते हैं। एक बार ऐसी जब गुंडीचा मंदिर मार्जन हो रहा था तो सब भक्त लगे हुए थे सेवा करने के लिए। फिर उनका लीडर आया, वो लीडर को दिखा रहे, देखो प्रभु जी ये देखो कितने अच्छे से चमकाया हमने, ये देखो कितने अच्छे से चमकाया, पंखे भी देखे सब अच्छे से चमकाए। तो वो गए और यहाँ टेबल के सामने आ गए। तो प्रभु वो बोलते हैं सब भक्तों, प्रभु जी बहुत अच्छे से चमकाया देखो टेबल। वो गए और नीचे यहाँ पे हाथ लगाया नीचे, ये देखो ये कितनी मिट्टी है। बोले दिखावे के भक्त हो तुम, ऊपर ऊपर से सफाई करते हो, नीचे से छुपा देते हो। तो इस प्रकार हमें क्या करना चाहिए, आउटर इनर पूरे अच्छे से सफाई करनी चाहिए। तो हम वो पढ़ सकते हैं गुंडीचा मंदिर मार्जन का जो प्रसंग आता है चैतन्य चरितामृत में, किस प्रकार चैतन्य महाप्रभु ने सब भक्तों को मंदिर मार्जन में लगाया था और पहले मोटी मोटी सफाई करी, फिर छोटी छोटी सफाई करी। तो इस प्रकार हम वो पढ़ सकते हैं। तो यह है पहला स्थान शुद्धि। तो जहां मंदिर है और जहां आप खड़े होंगे वो सब क्लीन होना चाहिए। सेकंड है द्रव्य शुद्धि, कि जो भी आप ऑफर करने जा रहे हैं भगवान को उसको भी शुद्ध करना होता है, तो उसको भी आप आचमन कर सकते हैं। तो पहले आप खुद से आचमन करते हैं और फिर जो भी द्रव्य हैं आप ऑफर करने जा रहे हैं उसको भी गंगा जल से या यमुना जल से हमें शुद्ध करना चाहिए। तो ये द्रव्य शुद्धि। फिर थर्ड है आत्मशुद्धि, कि आपको भी नहा के स्वच्छ वस्त्र पहन के फिर ठाकुर जी के विग्रह की सेवा करनी चाहिए। फोर्थ है चित्त शुद्धि। चित्त शुद्धि मतलब अपने चेतना की शुद्धिकरण करना, और वो कैसे होगा? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। तो चित्त शुद्धि बहुत आवश्यक है। मतलब डीटी वर्शिप अच्छे से करनी है तो चैंटिंग बहुत अच्छे से होनी चाहिए। अपनी चेतना का शुद्धिकरण ग्रंथों को पढ़ के, नाम जप करके अपनी चेतना की शुद्धि करनी चाहिए। फिर फिफ्थ है मंत्र शुद्धि, कि हम अलग अलग प्रकार के मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं ना। जब भी भगवान को हम ऑफर करते हैं कुछ या उनकी आरती गाते हैं तो मंत्र शुद्धि के माध्यम से अपने आप को शुद्ध करना चाहिए, मंत्रों का उच्चारण करके। कई बार हम मंत्र तो पढ़ते हैं मगर ऐसे मंत्र पढ़ते हैं जैसे कुत्ता पीछे पड़ा हो, एक ऐसे मंत्र नहीं पढ़ना है वो, है ना। जैसे कि बस जल्दी से भोग लगाया, तीन चार बार बोल दिया मंत्र और फिर उठा लिया वहां से, ज्यादा देर रखना नहीं, खा जाएंगे वो। ऐसा नहीं है, बहुत हृदय से प्रेम से मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। कई बार हम वो एक एक्टिविटी इतना लाइटली ले लेते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस भूल जाते हैं। हमारे जीवन में, भक्तों के जीवन में और है क्या? ठाकुर जी के विग्रह के सामने दिन में तीन चार बार ही आते होंगे। एक बार सुबह आ गए मंगल आरती के टाइम पे, या जो भी दो तीन आरती करी, और एक दो बार भोग लगाने के टाइम पे। देखिए दिन में तीन बार तो दर्शन करते हैं, मगर सोचिए तीन बार जाएं तो कम से कम अच्छे से जाएं ना, उनके सामने समय व्यतीत करें। ज़्यादा नहीं तो पाँच दस मिनट टाइम लगाएं, कुछ हम उनको मंत्राज ऑफर करें ना, कुछ गीत ऑफर करें। तो कुछ और नहीं तो जब आप भोग लगा रहे हो तो या तो एक माला जप कर लीजिए उस समय, नहीं तो कुछ वैष्णव सॉन्ग गाइए। अगर मन बहुत चंचल हो रहा है, इधर उधर भाग रहा है, तो कुछ वैष्णव सॉन्ग गाइए उनके समक्ष, जय राधा माधव गाइए या कुछ और गाइए। तो इस प्रकार मंत्र शुद्धि होगी। एंड फाइनली मूर्ति शुद्धि। तो जो विग्रह है उसको आप स्नान भी करा सकते हैं। हाँ, तो कई बार कुछ भक्त लोग तो प्रतिदिन स्नान कराते हैं, और जो प्रतिदिन नहीं करा सकते तो हफ्ते में एक या दो बार तो स्नान कराना चाहिए। तो यह है मूर्ति शुद्धि। तो ये छह प्रकार की शुद्धियां हैं। अब भगवान को ऑफर क्या किया जाता है? तो मंदिर में तो उसका जो तरीका है उसको बोला जाता है षोडश अपर उपचार। षोडश उपचार कि सोलह चीजें भगवान को ऑफर करी जाती हैं। मगर हम घरों में इतना स्टैंडर्ड मेंटेन नहीं कर पाते हैं, तो घरों में या तो हम सप्त उपचार उपासन कर सकते हैं या पंच उपासन कर सकते हैं। पंच उपासन में क्या रहता है? अगरबत्ती ना, ये मिनिमल स्टैंडर्ड है, ये तो फॉलो करना चाहिए। जब भी हम भगवान की आरती ऑफर करते हैं तो क्या करना चाहिए? अगरबत्ती, दिया, और थर्ड है अर्घ्य, जल उनको ऑफर करते हैं हम। और फिर उसके बाद पहुंचते हैं उनको तो एक क्लोथ होना चाहिए, और पांचवा है पुष्प। ये पांच चीजें तो मिनिमम होनी चाहिए। इसके साथ साथ आप मोरपंख और चामर भी रख सकते हैं। तो ये सप्त उपासना पूर्ण हो जाती है। तो हमें षोडश पूरा सोलह करने की आवश्यकता नहीं है, ये सात करेंगे तो अच्छा है, सात भी नहीं कर सकते तो पांच तो होनी चाहिए। मगर इस सब के साथ जो सबसे महत्वपूर्ण है कि आप कोई भी भगवान के अर्चे विग्रह की सेवा कर रहे हो, किसी भी रूप में सेवा कर रहे हो, उसके साथ एक चीज जरूर करनी है, और वो है हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम। कि अगर आप बहुत अच्छे से बड़े अच्छे अच्छे भगवान के लिए आभूषण ला रहे हैं, वस्त्र ला रहे हैं और उनको बड़ा सुंदर सुंदर व्यंजनों का भोग लगा रहे हैं, मगर मुख से हरि नाम नहीं ले रहे, तो भगवान उसको किसी को चीज को स्वीकार नहीं करेंगे। मगर हाँ, आप भगवान की सेवा कर रहे हैं, उसमें बहुत सारी त्रुटियां हैं, आप अच्छे से ड्रेस नहीं पहना पाए, थोड़ी सी छोटी रह गई भगवान की, है ना, मुकुट थोड़ा टेढ़ा हो गया, वो गिर गया ना, भोग लगा रहे हैं उसमें नमक नहीं डालना भूल गए, मगर आपने क्या किया, इन सारे अवगुणों के बावजूद, इन सारी कमियों के बावजूद उसमें एक प्रेम का मिश्रण कर दिया, उसका मसाला लगा दिया, हरि नाम का मसाला लगा दिया, तो सारी जो, अ, कमियां हैं वो पूर्ण हो जाएंगी। तो हरि नाम क्या करता है, सब चीजों को पूर्ण कर देता है, कंप्लीट कर देता है, इट कॉम्प्लीमेंट्स एवरीथिंग। हरि सदा वसे तत्र यत्र भागवता जना गायन्ति भक्ति भावेन हरे नामेव केवलम। हरि सदा वसे तत्र यत्र भागवता जना गायन्ति भक्ति भावेन हरे नामेव केवलम। हरे नामेव केवलम। हरे नामेव केवलम। गायन्ति यत्र भक्ति भावेन, कि जहां पे भी भक्ति भाव से हरि नाम लिया जाता है, हरि सदा वसे तत्र, तो हरि वहां पे हमेशा निवास करते हैं। और भगवान तो भाव के भूखे हैं ना, तो बहुत सारी हमारी कमियां हो सकती हैं हमारे भगवान की सेवा में, उनके अर्चे विग्रह की सेवा में, मगर जहां पे भगवान का नाम है भगवान उसको स्वीकार कर लेते हैं। तो ये इंग्रेडिएंट हमें कम-, कभी मिस नहीं करना है। तो आप डीटी वर्शिप कर रहे हैं तो हरि नाम जरूर लीजिए। आप भगवान का भोग लगा रहे हैं, हरि नाम जरूर लीजिए। आप उनको स्नान करा रहे हैं, उनको श्रृंगार कर, करा रहे हैं, हरि नाम जरूर लीजिए, तो आपका डीटी वर्शिप पूर्ण हो जाएगा। हरे कृष्णा, हरि बोल। श्रील प्रभुपाद की जय।